नमस्कार दोस्तों, आप आदत में शुमार कह लीजिए, हाँ खुद खुद आदत में शुमार हो गया, लेट आना। लेट लतीफ़ी की इस समस्या को दूर करने का मैं पिछले एक साल से प्रयास कर रहा हूँ, पर पता नहीं क्यों ये खून में रच बस गई है। सुबह से शाम तक एक ही मुद्दे पे केंद्रित करने के बावजूद कि आज तो टाइम से जाना है, कोई ना कोई ऐसी अड़चन जरूर आती है कि लेट हो ही जाते हैं। खैर मैं और माफी नहीं मांगूंगा क्योंकि आज ये अपन लास्ट टॉपिक कर रहे हैं। इसके बाद आप स्वतः कर लें क्योंकि टाइम कम बचा है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो पार्ट है, चाहे वो थेरेटिकल हो या प्रैक्टिकल हो, आप स्वयं कर लें, वो बहुत तेजी से हो जाएगा। कुछ कह रहे हैं कि हमारे फ्यूज उड़े हुए हैं, तो आप फ्यूज मत उड़ाइए, पर्याप्त नींद लीजिए, अच्छा भोजन कीजिए और बी पॉजिटिव हो गए तैयारी कीजिए। अब ये मैं शब्दों का मरहम भले ही लगा दूं या भारी भारी शब्द बोल दूं या कहानियां सुना दूं या कुछ जोशीले कोई कविता सुना दूं या शेरो शायरी कर दूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो भी मोटिवेशन आएगा, प्रेरणा आएगी और संबल आएगा, वो देखिए आपके आंतरिक भावों से आएगा, आपके अंतर्मन से ही पैदा होगा, वही ज़्यादा बेटर रहता है। बाहरी पुश हैं, बाहरी धक्के हैं, ये बहुत लंबे समय तक काम नहीं करते। तो खैर आप स्वतः मोटिवेट होइए और लगे रहिए आप। अब सिर्फ आपके पास पाँच छः दिन बचे हैं। आज मैं आपको जल्दी जल्दी QUICK RIVISION में जो कुछ न्यू टॉपिक्स हैं वो करवा दूंगा, सारे नहीं, एक आधा कोई बच जाएगा भले कोई जो जिसमें ऐसे एक आधा क्वेश्चन आ सकता है आप खुद देख लें, लेकिन मैं बड़े बड़े करवा दूंगा। आज मैं आपको शुरुआत कराऊंगा विधायिका से, आपका ज़्यादा समय नहीं लूंगा क्योंकि पहले अपन लेट है। Legislature से शुरुआत करते हैं, विधायिका से करते हैं शुरू मुद्दे को। विधायिका में हम ब्रिटिश, यूएस, फ्रेंच और स्विट्जरलैंड, इन चारों देशों की Legislature करेंगे, विधायिका यानी संसद करेंगे। सरकार का वो प्रथम अंग जो कानून बनाने का काम करता है और जो आधुनिक युग की देन है। लोकतंत्रों का जैसे जैसे विकास होता गया वैसे वैसे ही विधायिकाएं मजबूत होती गई। ब्रिटिश पार्लियामेंट की चर्चा करेंगे। मुनरो ये कहते हैं कि ब्रिटिश संसद सभी संसदों की जननी है, यानी संसद का जो प्रारंभिक विकास हुआ संसार में कहीं भी, वो ब्रिटेन में ही हुआ।
ब्रिटिश संसद बनती है राजा, लॉर्ड सभा और कॉमन सभा से मिलकर। इसको हाउस ऑफ कॉमन्स या आम आदमी की सभा भी बोलते हैं। ये लॉर्ड्स की सभा है जो कुलीन तंत्र का प्रतीक है और ब्रिटेन में राजा है, यानी इसका तात्पर्य ये है कि वहां राजतंत्र पाया जाता है। हालांकि लोकतंत्र है लेकिन वहां का राज्य है और गणतंत्रात्मक की बजाय राजतंत्रात्मक है। भले ही राजा नाम मात्र के हैं लेकिन वहां अभी भी राजा है। संसदीय संप्रभुता पाई जाती है ब्रिटेन में। ये डायसी का अत्यंत प्रसिद्ध कथन है कि ब्रिटिश संसद वैधानिक दृष्टि से यानी कानून बनाकर किसी भी शिशु को बूढ़ा बना सकती है और किसी भी व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसको ये कह सकती है कि इसने राजद्रोह किया है, मरे हुए व्यक्ति को भी वो राजद्रोही करार दे सकती है। डीलो में तो ये दो कोटेशंस है, आप इनका ध्यान रखना। ये ब्रिटिश संप्रभुता की प्रतीक है। ब्रिटिश संसद पुरुष को महिला व महिला को पुरुष बनाने के अतिरिक्त सब कुछ कर सकती है। इसका तात्पर्य ये है कि ब्रिटिश व्यवस्था में संसदीय संप्रभुता पाई जाती है। अगर भारत के संदर्भ में देखें, क्या भारत में संसदीय संप्रभुता है क्या? नहीं है। भारत में संसदीय संप्रभुता की शक्ति के ऊपर दो प्रकार की रोक है। एक तो सर्वोच्च न्यायालय की रोक है, यानी संसद कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकती जो मूल अधिकारों को छीनता हो या संविधान की मूल भावना के खिलाफ हो। संप्रभु वो होता है जो कुछ भी कर लेता है, वो संप्रभु होता है, जिसके शक्ति पे कोई नियंत्रण नहीं होता वो संप्रभु होता है। तो यहाँ संसद की शक्ति के ऊपर कोई नियंत्रण नहीं है, तब हम कहते हैं कि असंसदीय संप्रभुता है, क्योंकि यह न्यायिक पुनरावलोकन नहीं है। दूसरा, यहाँ गणतंत्र तो संघात्मक व्यवस्था भी नहीं है, ताकि राज्य है कुछ कानून वो बना ले या वो संघ के ऊपर नियंत्रण रख ले, ऐसा भी नहीं है। तो वहां संसदीय संप्रभु पाई जाती है। अब हम कुछ कारण देखेंगे ये दो कोटेशन के बाद कि संसदीय संप्रभुता के कारण क्या है ब्रिटेन में, क्योंकि विधि निर्माण की एकमात्र सत्ता वहां राज्य नहीं है, नंबर एक, क्योंकि एकात्मक व्यवस्था है। न्यायिक पुनरावलोकन का वहां अभाव है। देखिए वहां ब्रिटेन में न्यायिक पुनरावलोकन जो पाया जाता है तो वो जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन है, प्रत्यायोजित विधायन है, उसके ऊपर तो पाया जाता है, लेकिन मूल कानून पे नहीं पाया जाता। प्रत्यायोजित विधायन वो विधायन होता है, वो कानून होते हैं जो संसद के द्वारा जिनका खाका तैयार कर दिया जाता है बाहरी आवरण, और बाकी का काम फिर कार्यपालिका के द्वारा किया जाता है, उसको प्रत्यायोजित विधायन कहते हैं। यानी संसद अपनी कानून बनाने की शक्ति डेलीगेट कर देती है, प्रत्यायोजित कर देती है कार्यपालिका को। तो कार्यपालिका अगर उसमें कुछ गड़बड़ करती है तो उसका तो न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है, लेकिन संसद के द्वारा बनाए गए कानूनों का न्यायिक पुनरावलोकन नहीं हो सकता ब्रिटेन में। और सबसे बड़ी बात कि वहां कानून निर्माण यानी संविधान में या किसी भी प्रकार का कोई भी परिवर्तन करना हो, भले वो संविधान लिखित हो चाहे कुछ अलिखित हो, चाहे अधिकांश प्रावधान उसके हैं वो हमें नहीं लिखे हुए मिलते हैं, चाहे वो कन्वेंशन के रूप में हो, परंपराओं के रूप में हो, चाहे किसी भी रूप में हो, वहाँ प्रत्येक कार्य साधारण बहुमत से करती है वहाँ की संसद। जितनी आसानी से ये कहा जाता है कि ब्रिटेन में साधारण चिड़िया को मारने के ऊपर रोक लगाई जाती है, उसी आधार के ऊपर वहाँ के राजा को भी हटाया जा सकता है और राजतंत्र को भी समाप्त किया जा सकता है। यानी ब्रिटिश संसद साधारण बहुमत से कानून का निर्माण और उसमें परिवर्तन कर सकती है, चाहे वो संविधान को बदलना हो, मुख्य प्रावधान बदलना हो, मुख्य कानून बदलना हो, कुछ भी करना हो, सारे काम साधारण बहुमत से होते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि वहां संसद की संप्रभुता पाई जाती है। लॉर्ड सभा, लॉर्ड सभा वहां का उच्च सदन है। देखिए जहां द्विसदनात्मक व्यवस्था पाई जाती है, बाइकैमरल सिस्टम पाया जाता है, वहां दो सदन होते हैं। एक तो जनता के द्वारा निर्वाचित सदन, दूसरा एक और प्रकार का सदन होता है, उसका निर्वाचन कैसे भी हो सकता है, उसको हम उच्च सदन बोलते हैं। जैसे अपने भारत में राज्यसभा जैसे है, इसको द्वितीय सदन कहा जाता है, उच्च सदन या द्वितीय सदन। ये जो इसकी संरचना है लॉर्ड सभा में, वो पीयर्स होते हैं, आजीवन पीयर्स। ये वो पीयर्स हैं जो आजीवन काल के लिए बनते हैं, यानी जैसे इनकी डेथ हो जाती है, इनका कार्यकाल पूरा हो जाता है, इनकी जगह कोई नया नहीं बनता। कुछ होते हैं वंशानुगत लॉर्ड्स। वंशानुगत लॉर्ड्स वो होते हैं जो एक बार बन गए, फिर वंश दर वंश आगे बढ़ते जाते हैं, अनुवांशिक। इनकी संख्या बहुत अब कम कर दी गई है। और तीसरे होते हैं आर्क बिशप और बिशप, ये धार्मिक लॉर्ड होते हैं, और ये हैं, ये दुनियादारी वाले लॉर्ड होते हैं, और ये धार्मिक लॉर्ड्स कहलाते हैं। तो आजीवन पीयर्स, आर्क बिशप और वंशानुगत लॉर्ड से मिलके, धार्मिक से मिलके, और ये इसकी संरचना का निर्माण होता है। अब है कि ये जो आजीवन पीयर्स हैं, ये कैसे बनते हैं, ये कैसे बनते हैं, ये कैसे, तीनों की चर्चा करते हैं कि वंशानुगत वाले में तो कोई चक्कर ही नहीं है, ये तो वंश परंपरा के अकॉर्डिंग एक के बाद एक ही बनते रहते हैं। ये है कि जो उस तात्कालिक समय में पद के ऊपर बैठा होगा, जो चर्च के मुखिया होगा जिस टाइम, वो अपने आप ही बन जाएगा। दूसरा ये, तीसरा है आजीवन पीयर्स। इनकी नियुक्ति कैसे होती है? देखिए महिलाएं भी हो सकती है, पहले ये प्रावधान नहीं था महिलाओं के लिए, लेकिन बाद में ये कर दिया गया है। आजीवन पीयर्स की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह के ऊपर वहां के राजा के द्वारा या रानी के द्वारा की जाती है। तो ये पीएम की सलाह से, प्रधानमंत्री की सलाह से वहां के राजा के द्वारा बनाए जाते हैं, क्योंकि वहां राजा काम करता नहीं है, जो भी काम करता है प्रधानमंत्री ही वास्तविक शक्तिधारी है वहां। वहां लॉर्ड स्पीकर, देखिए लॉर्ड सभा की जो अध्यक्षता करता है वो लॉर्ड स्पीकर करता है। पहले वहां एक पद पाया जाता था लॉर्ड चांसलर। लॉर्ड चांसलर एक अति अजीब पद था।
ये एक ऐसा पद था जो तीन अंगों का एक साथ सदस्य था। ये लॉर्ड सभा का स्पीकर था, यानी अध्यक्षता किया करता था। ये वहां ब्रिटेन की कार्यपालिका में विधि मंत्री या कानून मंत्री था और ये वहां की न्यायपालिका का मुख्य न्यायाधीश था। 2005 में वहां संविधान सुधार संविधान संशोधन विधेयक एक पारित हुआ। 2005 में संविधान संशोधन विधेयक। उसके बाद इस पद का ये स्पीकर वाला काम ले लिया गया और मुख्य न्यायाधीश वाला काम भी ले लिया गया। अब ये वहां लॉर्ड चांसलर का पद आज भी है, लेकिन वो लॉर्ड चांसलर वो सिर्फ एक ही काम करता है, वो वहां की कार्यपालिका में विधि या कानून मंत्री होता है, उसके पास और कोई चार्ज नहीं है। ये दोनों काम उससे ले लिए गए। तो देखिए, एक ही व्यक्ति वो स्पीकर के रूप में विधायिका का सदस्य है, विधि मंत्री के रूप में कार्यपालिका का सदस्य है और मुख्य न्यायाधीश के रूप में वो न्यायपालिका का सदस्य है। तो तीन पद एक ही व्यक्ति के पास थे। लेकिन 2005 के बाद वहां ये पद आ गया लॉर्ड स्पीकर। ये लॉर्ड स्पीकर है, ये इसका पांच वर्ष का कार्यकाल होता है और ये अधिकतम दो बार बनता है और लॉर्ड सभा अपने सदस्यों में से इसका निर्माण करती है और बहुमत के आधार पर इसका चुनाव किया जाता है। ये है लॉर्ड स्पीकर। यानी लॉर्ड स्पीकर का कार्यकाल है वो, देखिए लॉर्ड सभा तो एक स्थायी सदन है, इसके सदस्यों का कार्यकाल हमने देखा कुछ वंशानुगत है, कुछ पदेन है और कुछ आजीवन है। लॉर्ड स्पीकर पांच साल के लिए बनता है, अधिकतम दो बार ही बन सकता है एक व्यक्ति लॉर्ड स्पीकर। और लॉर्ड स्पीकर का चुनाव लॉर्ड सभा अपने सदस्यों में से ही करती है। तो ये एक लॉर्ड स्पीकर है 2005 के बाद। पहले लॉर्ड सभा की अध्यक्षता लॉर्ड चांसलर द्वारा की जाती है, लेकिन अब तो वहां लॉर्ड स्पीकर का पद आ गया है। तो ये एक नया पद है जिसका आप ध्यान रखें, 2005 के बाद ही आया है। शक्तियां देखिए, लॉर्ड सभा के बारे में इतना ही कह सकते हैं कि ये विश्व का सबसे कमजोर द्वितीय सदन है, सबसे कमजोर द्वितीय सदन है। ये कमजोर क्यों है, सबसे ज्यादा कमजोर संसार का? क्योंकि ये साधारण विधेयक को ज्यादा से ज्यादा एक वर्ष तक रोक सकती है और वित्त विधेयक को एक माह तक रोक सकती है। इससे ज्यादा इसके पास कोई शक्ति नहीं है। यानी यहाँ जो हाउस ऑफ कॉमन्स है, जो जनता का सदन है, लोकप्रिय सदन है, सारी शक्तियां उसके पास धीरे धीरे ट्रांसफर हो गई है। तो संसार में अगर किसी द्वितीय सदन की शक्तियां सबसे तेजी से घटी हैं तो वो है ब्रिटेन की लॉर्ड सभा। ओग और जिंक जो एक बड़े विद्वान हैं वो ये कह रहे हैं कि लॉर्ड सभा दूसरा सदन ही नहीं है बल्कि दूसरे दर्जे का सदन हो गया है। द्वितीय सदन ही नहीं है बल्कि इसका दर्जा भी द्वितीयक हो गया है। और चर्चिल कहते हैं ये अप्रतिनिधिक है। अप्रतिनिधिक का तात्पर्य है इसमें जनता के प्रतिनिधि नहीं बैठते। देखो वंशानुगत है तो वो कैसे जनता का प्रतिनिधि होगा। ये अनुत्तरदायी है, यानी ये किसी के प्रति भी ये उत्तरदायी नहीं है क्योंकि इनको चुनाव तो लड़ना नहीं होता इसके सदस्यों को। और तीसरा ये कि ये अनुपस्थित रहते हैं, ये सिर्फ वहां लॉर्ड जो सदस्यता है या शब्द वो पद नाम है उसी के लिए इसके सदस्य बनते हैं। लॉर्ड सभा की कार्रवाई में अधिकांश लॉर्ड्स है, 95% लॉर्ड्स कोई रुचि नहीं लेते। तो इस प्रकार से ये ब्रिटेन में लोकतंत्र का नहीं बल्कि कुलीन तंत्र का प्रतीक है और ये अनुपस्थित सदन का इसको। तो चर्चिल ने लॉर्ड सभा को अप्रतिनिधि, ये जनता की प्रतिनिधि नहीं है, अनुत्तरदायी जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं है और अनुपस्थित सदन कहा है। और आपने चर्चा की ये कमजोर क्यों है, क्योंकि ये इसमें कानून निर्माण और संशोधन में इसके पास बहुत ज्यादा शक्तियां नहीं है। अब करते हैं कॉमन्स व हाउस ऑफ कॉमन्स, जो ब्रिटेन का ये लोकप्रिय सदन है। ये ब्रिटेन का प्रथम सदन है। न्यूमैन कहते हैं कि जिस हम संसदीय संप्रभुता की चर्चा करते हैं वो वास्तव में पाई किसमें जाती है, इस लोक सदन में ही पाई जाती है, हाउस ऑफ कॉमन्स में पाई जाती है। इसकी संरचना का तात्पर्य है कि इसमें 650 सदस्य हैं और इनका जो चुनाव होता है वो क्षेत्रीय निर्वाचन होता है, यानी पूरे देश को 650 निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया गया है, जैसे अपने यहाँ लोकसभा के सदस्यों का चुनाव होता है और इनका चुनाव first past the post system से होता है। इसका तात्पर्य जो सबसे ज्यादा वोट लेगा वो जीतेगा। योग्यता इतनी है कि वो ब्रिटिश नागरिक हो और उसकी आयु 18 वर्ष हो। कॉमन सभा का कार्यकाल 5 वर्ष है, यानी ये हालांकि अस्थायी सदन है क्योंकि इससे पहले भी ये विघटित हो सकती है, अस्थायी सदन है ये। इसके सदस्य पद त्याग नहीं कर सकते क्योंकि ब्रिटेन में यह माना जाता है कि हाउस ऑफ कॉमन्स का सदस्य संसद का सदस्य होता है, यह आपका कर्तव्य है और आप अपने कर्तव्य से भाग नहीं सकते। तो यहाँ के सदस्य है ये पद त्याग नहीं कर सकते क्योंकि ये एक कर्तव्य है।
विघटन। मैंने कहा कि एक अस्थायी सदन है, हालाँकि पाँच साल कार्यकाल है, लेकिन उससे पहले भी उसका विघटन हो सकता है, ये कोई स्थायी सदन नहीं है। विघटन प्रधानमंत्री की सिफारिश पर सम्राट द्वारा विघटन। देखिए, जिन देशों में संसदीय व्यवस्था है वहाँ का जो लोकप्रिय सदन है, संसदीय व्यवस्था में यह कहा जाता है कि लोकप्रिय सदन है उसका विघटन वहाँ के हेड ऑफ द स्टेट के द्वारा, वहाँ के हेड ऑफ द गवर्नमेंट की सिफारिश पे किया जा सकता है। जैसे अपने यहाँ लोकसभा का विघटन है, अगर प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद सिफारिश करे राष्ट्रपति से तो पाँच साल से पहले भी उसका विघटन हो सकता है। लेकिन ब्रिटेन में ये प्रावधान 2011 से हटा दिया गया है। अब वहाँ का सम्राट वहाँ की प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की सिफारिश के ऊपर वहाँ के हाउस ऑफ कॉमन्स का या लोकप्रिय सदन का विघटन नहीं कर सकता। इसके बारे में दो प्रावधान है। अगर आपको पाँच साल से पहले इसका विघटन करना है तो पहला है कि इसके जो कुल सदस्य संख्या 650 उसका बहुमत हो, उसके दो तिहाई सदस्य अगर बहुमत से पारित कर दे या विघटन कर रहे हैं तो हो जाएगा। नंबर एक, दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से अगर इसको पारित किया जाए। दूसरा है कि अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए सरकार के खिलाफ और चौदह दिन में जो विरोधी दल है या कोई और है वो वैकल्पिक सरकार बनाने में असक्षम हो तो फिर विघटन हो जाता है अपने आप ही। यानी अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया, नई सरकार नहीं बन रही है, नई कार्यपालिका प्रधानमंत्री नहीं बन रहे तो फिर फिर विघटन हो जाता है, फिर चुनाव होते हैं नहीं। स्पीकर, हाउस ऑफ कॉमन्स की अध्यक्षता स्पीकर के द्वारा की जाती है। स्पीकर ब्रिटेन में ये व्यवस्था दी पहले कि एक बार स्पीकर तो हमेशा के लिए स्पीकर वाला प्रावधान, लेकिन ये 2000 के बाद ये प्रावधान नहीं है वहाँ। पहले एक बार जो व्यक्ति स्पीकर बन जाता था वो हमेशा के लिए स्पीकर रहता था। इसका तात्पर्य ये है कि वो दोबारा जब पाँच साल का टर्म पूरा करने के बाद या जब भी चुनाव होते थे तो उसके सामने कोई भी विरोधी दल अपना सदस्य खड़ा नहीं करता था और जीत के वो वापस आ जाता था और वापस आके उसको दोबारा अध्यक्ष बना दिया जाता था। तो ये जब तक इच्छा होती थी तब तक ये अध्यक्ष पद पर रहते थे। इसका कारण ये है कि ब्रिटेन में जो स्पीकर होता है वो स्पीकर बनने के बाद अपनी जो राजनीतिक वो सोच है उसके प्रति वो निष्पक्ष हो जाता है। वो उसके बाद ये कहता है कि मैं सिर्फ हाउस ऑफ कॉमन्स का स्पीकर हूं, किसी दल का स्पीकर नहीं हूँ। तो वो कोई दलीय निष्ठा नहीं रखता उसके बाद। जैसे भारत में अगर कोई स्पीकर बन जाता है तो कोशिश तो करता है कि वो निष्पक्ष रहे, फिर भी दलीय निष्ठा वो थोड़ी बहुत उसमें झलकती ही रहती है। अपने तो ये व्यवस्था है, लेकिन ब्रिटेन में स्पीकर अपनी दलीय निष्ठा को बिल्कुल भी झलकने नहीं देता, वो बिल्कुल निष्पक्ष व्यवहार करता है, चाहे वो कोई सा ही दल हो, सबके साथ है, वो हाउस ऑफ कॉमन्स के स्पीकर के पद के बैठने के ऊपर समान व्यवहार करता है सभी दलों से, उनके मध्य कोई भेदभाव नहीं करता, चाहे वो किसी दल का हो। लेकिन 2000 के बाद ये व्यवस्था हट गई है। अब वहां निर्वाचन होता है और पूर्ण बहुमत से उसके सदस्यों के द्वारा, यानी अपने जैसे राष्ट्रपति का चुनाव होता है उस टाइम, उस टाइप से उसका चुनाव होता है। आपको कुल सदस्य संख्या का जब तक पूर्ण बहुमत नहीं मिल जाता, इक्यावन परसेंट नहीं मिल जाता, तब तक एकल संक्रमणीय मत पद्धति उसके अकॉर्डिंग हटाए जाते हैं सदस्य, और जब इक्यावन परसेंट किसी एक सदस्य को मिल जाते हैं तो उसका निर्वाचन हो जाता है। तो अब ये वाला प्रावधान है कि एक बार स्पीकर हमेशा के लिए स्पीकर, ये ब्रिटेन में चला करता था, पिछले 20 साल से नहीं है। अन्य पदाधिकारी, ये हाउस ऑफ कॉमन्स के अन्य पदाधिकारी कौन है? एक है फादर ऑफ द हाउस, ये वो है जो हाउस ऑफ कॉमन्स के सबसे वरिष्ठ सदस्य है, और बेबी ऑफ द हाउस होता है सबसे जूनियर या कनिष्ठ सदस्य। सदन का नेता व नेता प्रतिपक्ष, सदन का नेता व नेता प्रतिपक्ष, सदन का नेता, पहले इसकी चर्चा करते हैं कि सदन का नेता कौन होता है। हाउस ऑफ कॉमन्स में सदन का नेता प्रधानमंत्री हुआ करता था, लेकिन चर्चिल ने यह परंपरा डाली कि वो सदन का नेतृत्व खुद नहीं करके किसी मंत्री को वो ये काम दे देते हैं जो कि सत्ताधारी दल का ही होता है। तो सदन का नेता है वो वहां के सत्ताधारी दल का ही होता है। फिर होता है नेता प्रतिपक्ष, ये जो मुख्य विपक्षी दल है उसका नेता, उसको नेता प्रतिपक्ष बोलते हैं। भारत में जो सदन का नेता होता है, जैसे लोकसभा है, अगर प्रधानमंत्री लोकसभा के सदस्य हैं तो वही सदन के नेता होंगे। लेकिन ब्रिटेन में चर्चिल से अलग परंपरा चली आ रही है, होता वो सत्तारूढ़ दल का ही है लेकिन कोई और मंत्री होता है। फिर आते हैं दलीय सचेतक। देखिए हरेक दल का एक सचेतक होता है और ये सचेतक का काम व्हिप जारी करना होता है। और ये व्हिप है, ये, ये शब्दावली जो पहली बार प्रयोग की थी ये एडमंड बर्क ने की थी। सचेतक का काम होता है दल का अनुशासन बनाए रखना, सदन के अंदर उनकी उपस्थिति को बनाए रखना और उनके जो व्यूज हैं कि वो वोटिंग किस मुद्दे पे किस पक्ष में करेंगे, हाँ या ना पक्ष में करेंगे, उन सारे मुद्दों को देखता है, वो दलीय सचेतक होता है। एक मुख्य सचेतक होता है, वो सत्ताधारी दल का जो सचेतक होता है मुख्य, वो उसको मुख्य सचेतक बोलते हैं, एक होता है। बाकी हर एक दल के अपने अपने सचेतक होते हैं जो दलीय अनुशासन बनाए रखते हैं सदन के अंदर और उपस्थिति चेक करते रहते हैं। हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए कहा जाता है कि विश्व का सबसे शक्तिशाली प्रथम सदन है। इसका कारण यह है कि चाहे साधारण विधेयक हो चाहे वित्त विधेयक हो, अधिकांश शक्तियां धीरे धीरे हाउस ऑफ कॉमन्स के पास केंद्रित हो गई है। लॉर्ड सभा सिर्फ एक विलंबकारी सदन बन के रह गए, उससे ज्यादा उसकी कोई अहमियत नहीं है, इसलिए यह कहा जाता है।
विधि निर्माण कैसे होता है ब्रिटेन में, इसकी चर्चा करते हैं। सेम वही प्रोसेस है जो भारत में चलता है। प्रथम वाचन होता है पहले, फिर द्वितीय वाचन होता है, उसके बाद प्रवर समिति को यह सौंप दिया जाता है, आमतौर पे प्रवर समिति। फिर प्रवर समिति उस विधेयक पे अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करती है, उस पर विचार करके और सदन के मध्य। फिर उसके ऊपर तृतीय वाचन होता है, फिर द्वितीय सदन में जाता है और उस पर सेम प्रोसेस होता है। मतभेद अगर हो जाए तो फिर कॉमन सभा हावी रहती है, क्योंकि लॉर्ड सभा ज्यादा से ज्यादा किसी भी को एक साल या साधारण विधेयक को और एक महीने तक वित्तीय विधेयक को रोक सकती है, इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकती। उसके बाद राजा के पास हस्ताक्षर होने के लिए जाता है, वहां के किंग के पास या वहां की क्वीन के पास, और ये इस पे हस्ताक्षर कर देते हैं, क्योंकि वहां के राजा हैं वो वीटो का प्रयोग नहीं करते। वहां का राजा इतना कमजोर होता है, और ये कहा जाता है कि अगर वहां की संसद ये कानून बना के भेज दे कि हमारा राजा मर चुका है, तो जिंदा राजा भी उस पर साइन कर देगा कि हाँ मैं मर चुका हूं। अब हम वहां की संसद में कुछ विशिष्ट शब्दावली चलती है। एक है सेलिसबरी अभिसमय, इसका संबंध लॉर्ड सभा से है या लॉर्ड सेलिसबरी का कन्वेंशन या प्रस्ताव। लॉर्ड सभा, ये एक परंपरा है लॉर्ड सभा की कि जब भी कोई सरकारी विधेयक आता है तो लॉर्ड सभा में जो द्वितीय और तृतीय वाचन होता है तो उसका फिर विरोध नहीं किया जाता। यानी सरकारी विधेयक चाहे प्रथम वाचन में विरोध कर लो, लेकिन सरकारी विधेयक का द्वितीय व तृतीय वाचन में विरोध नहीं होता। ये है, उनका विरोध नहीं हो सकता द्वितीय और तृतीय वाचन में, इसको कहा जाता है। गिलोटिन क्या होता है? ये एक मजेदार शब्द है, इसकी लंबी चर्चा नहीं कर सकते अपन, क्योंकि लंबी चर्चा करना है फिर फ्रांस की क्रांति, रोबेस्पियर, उन सब की तरफ जाना होगा। तो अपन यही चर्चा करते हैं। गिलोटिन होता है कि अगर कोई प्रस्ताव संसद में आया हुआ है तो उस पर बिना चर्चा किए ही किसी प्रस्ताव को पारित कर देना गिलोटिन कहलाता है। ये कॉमन सभा में होता है, बिना कोई चर्चा किए किसी प्रस्ताव को पारित करना। यह एक निश्चित समय है कि इतने समय तक आपको ये प्रस्ताव पारित करने हैं, और उस निश्चित समय तक अगर प्रस्ताव पारित नहीं होता है तो बगैर चर्चा के किसी प्रस्ताव को पारित कर देना गिलोटिन होता है, यानी बिना सुनवाई के किसी को फांसी चढ़ा देना। एक होती है कंगारू कटौती। किसी भी विधेयक के मुख्य मुख्य प्रावधानों पर चर्चा करके उसको जल्दी से पारित करना कंगारू कटौती या कंगारू प्रस्ताव कहलाता है।
कि आप उसके ऊपर व्यापक चर्चा नहीं करते हैं, बल्कि उसके मुख्य प्रावधानों पर चर्चा करते हैं। जैसे फुदक फुदक के मुख्य मुख्य प्रावधान है, जैसे कंगारू फुदकता है, वैसे ही आप उसके मुख्य मुद्दों पर चर्चा करते हैं। ये है। उसके बाद है पिंग पोंग। पिंग पोंग वो विधेयक होता है जो दोनों सदनों के मध्य विवादित हो जाता है और एक सदन से दूसरे सदन में जाता रहता है। पिंग पोंग बोलते हैं टेबल टेनिस को चाइनीज भाषा में, जैसे एक बॉल यहाँ से वहाँ जाती है तो वैसे ही पिंग पोंग है, ये प्रकट करता है किसी भी विधेयक के ऊपर दोनों सदनों में मतभेद को प्रकट करता है पिंग पोंग। ये शब्दावली संसदीय शब्दावली है, ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ़ ब्रिटिश ब्रिटेन में ही प्रयुक्त हो। ये पिंग पोंग, गिलोटिन, कंगारू कटौतियाँ तो भारत में भी होती है। तो ये हमने विधि निर्माण कैसे होता है ब्रिटेन में ये देखा। सेलिसबरी अबिस में क्या है, कंगारू कटौतियाँ क्या है, गिलोटिन क्या है, पिंग पोंग क्या है, ये हमने चर्चा की। अब हम करेंगे अमेरिकन कांग्रेस। अमेरिका में संसद शब्द का प्रयोग नहीं करते, बल्कि वो संसद को कांग्रेस बोलते हैं, यानी वहाँ की जो Legislature है, विधायिका है, उसका नाम कांग्रेस है। वहाँ का संविधान का जो अनुच्छेद एक है वो कांग्रेस यानी प्रथम अंग की चर्चा करता है कांग्रेस की। जो अनुच्छेद दो है वो कार्यपालिका यानी राष्ट्रपति की चर्चा करता है, और अनुच्छेद तीन है वो न्यायपालिका की चर्चा करता है। तो अनुच्छेद एक में लिखा हुआ है कि यहाँ कांग्रेस है, ये सीनेट, पहले सीनेट का नाम लिखा है, फिर प्रतिनिधि सभा का। सीनेट वहाँ का उच्च सदन है, राज्यों का सदन है, द्वितीय सदन है, और प्रतिनिधि सभा वहाँ का निम्न सदन यानी लोकप्रिय सदन है, जनता का सदन है। ये दो सदन है, सीनेट व हाउस ऑफ़ रिप्रेजेंटेटिव। कार्य कांग्रेस कानून का निर्माण करती है, यानी वहाँ की संसद कानून का निर्माण करती है, चुनाव करती है। ये चुनाव कब करती है? जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों को चुनाव में स्पष्ट बहुमत नहीं मिले, क्योंकि वहाँ राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति वही बनते हैं जिनको डेलीगेशन का स्पष्ट बहुमत मिलता है, निर्वाचक मंडल का स्पष्ट बहुमत मिलता है, वही बनते हैं। अगर दोनों के मत बराबर आ जाएँ तो क्या होगा? तो राष्ट्रपति है, इनका चुनाव प्रतिनिधि सभा करेगी। और देखिए स्पष्ट है कि राष्ट्रपति का चुनाव बराबर मत आने के ऊपर प्रतिनिधि सभा द्वारा किया जाएगा और प्रथम तीन उम्मीदवारों में से। और अगर उपराष्ट्रपति के जो वोट है वो बराबर आ गए, किसी को बहुमत नहीं मिला है, तो फिर इनका उपराष्ट्रपति का सीनेट करेगी प्रथम दो में से। तो ये कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि अगर वोट बराबर आ जाए राष्ट्रपति का तो चुनाव कैसे होगा? तो प्रतिनिधि सभा करेगी राष्ट्रपति उम्मीदवार तो प्रथम तीन उम्मीदवार उनमें से एक का, और उपराष्ट्रपति के बराबर आ जाए तो सीनेट करेगी। युद्ध की घोषणा वहाँ कांग्रेस करती है, संचालन भले ही राष्ट्रपति करता हो। संविधान संशोधन वहाँ संसद के द्वारा किया जाता है, जिसके लिए हालाँकि राज्यों की उसमें तीन चौथाई जो ज़रूरी है समर्थन। अब बगैर राज्यों के कोई संविधान संशोधन नहीं हो सकता। संविधान संशोधन की शुरुआत कर सकती है वहाँ संसद अपने दो तिहाई बहुमत से। और नवीन राज्यों को अगर संघ में प्रवेश देना है तो ये भी संसद ही करेगी। तेरह से बढ़ के जो पचास राज्य हो गए, उन सबको प्रवेश वहाँ की संसद ने दिया है। यानी कांग्रेस ये काम करती है। तो ये काम करती है वहाँ की कांग्रेस। अब हम सीनेट की चर्चा करेंगे, जो कि वहाँ का उच्च सदन है। इसमें सौ सदस्य हैं, पचास राज्य हैं, हरेक से दो आते हैं। यानी प्रत्येक राज्य को जनसंख्या के आधार पर नहीं है, बल्कि प्रत्येक राज्य को समान सदस्यता दी गई है। भारत में तो जनसंख्या के अकॉर्डिंग है राज्यसभा में, ये भारत की राज्यसभा की तरह वहाँ की सीनेट जो है। योग्यता तीस वर्ष है जैसे कि भारत में, और उस राज्य का निवासी होना ज़रूरी है। हालाँकि भारत में ऐसा व्यवस्था नहीं है, वो परंपरा है वहाँ की, हालाँकि लिखा हुआ नहीं है कि सीनेटर वही बनेगा जो उस राज्य का होगा। तो सीनेटर बनने के लिए उस राज्य का निवासी होना ज़रूरी है। First past the post technique से उसका चुनाव होता है और पॉपुलर वोट्स के द्वारा होता है। देखिए भारत में तो ऐसा नहीं होता, भारत में राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव राज्यों के विधानमंडल करते हैं, लेकिन वहाँ ये फर्स्ट पास्ट द पोस्ट के द्वारा प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा पॉपुलर सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को बोलते हैं, पॉपुलर वोट्स उनके द्वारा किया जाता है। अवधि, ये एक स्थायी सदन है, सदस्य का कार्यकाल ज़रूर छह वर्ष है और हर दो साल में वही भारत वाला प्रावधान है, एक तिहाई सदस्य रिटायर हो जाते हैं। अगर आकस्मिक रिक्ति होगी किसी भी सदस्य के पद की, तो जो नया सदस्य चुन के आएगा वो शेष अवधि हेतु आएगा, छह वर्ष के लिए नहीं आएगा। मान लीजिए एक सीनेटर का पद रिक्त हो गया किसी भी कारणवश, चाहे वो पद उसने त्याग पत्र दे दिया, मृत्यु हो गई, कोई और कारण हो, तो उसकी जगह जो नया सीनेटर आएगा वो शेष कार्यकाल तक रहेगा। मान लीजिए एक सीनेटर ने चार साल का कार्यकाल पूरा किया, उसकी डेथ हो गई, तो जो नया सीनेटर बनेगा वो दो साल के लिए बनेगा। ऐसा ही भारत में भी यही प्रावधान है। गणपूर्ति है कुल सदस्य संख्या का बहुमत, यानी इक्यावन सदस्य, सौ में से इक्यावन। सीनेट का सभापति उपराष्ट्रपति होता है और ये सीनेट का पदेन सभापति होता है। एक ऐसा व्यक्ति जो उसका सदस्य नहीं है फिर भी उसका अध्यक्षता कर रहा है, वो उपराष्ट्रपति है, सीनेट का सभापति। ये सिर्फ़ कास्टिंग वोट ही देता है, बाकी और समय में वोटिंग नहीं करता। जब उपराष्ट्रपति अध्यक्षता नहीं कर रहा हो तो उसकी अनुपस्थिति में वहाँ सीनेट के सदस्य एक सामयिक अध्यक्ष को बनाते हैं। ये सत्ताधारी दल का होता है।
इसको प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर बोलते हैं। प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर सामयिक अध्यक्ष, अल्पकालिक अध्यक्ष बोलते हैं। ये उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में सीनेट की अध्यक्षता करता है। ये बहुत महत्वपूर्ण पद है। जब राष्ट्रपति नहीं हो तो वहां उपराष्ट्रपति आता है, उपराष्ट्रपति नहीं हो तो उस तो राष्ट्रपति कौन बनेगा, तो प्रतिनिधि सभा का स्पीकर। अगर वो भी नहीं है तो ये चौथे नंबर के ऊपर आता है राष्ट्रपति के उत्तराधिकारियों में। बहुत महत्वपूर्ण पद है ये सामयिक अध्यक्ष का। तो प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर का पद है ये वहां सीनेट में पाया जाता है। ये बहुमत दल का मैंने कहा सदस्य होता है, सत्ताधारी दल का, सॉरी सत्ताधारी को मैं माफी चाहूंगा, सत्ताधारी वहां ऐसा कोई सिस्टम नहीं है क्योंकि संसदीय व्यवस्था नहीं है। ये बहुमत दल का सदस्य होता है। बहुमत दल का तात्पर्य है कि सीनेट में जिस दल की सदस्य संख्या ज्यादा है उसका सदस्य होता है प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर। सीनेट की शक्तियां क्या है? विश्व का सबसे शक्तिशाली द्वितीय सदन कहते हैं सीनेट को, और सबसे कमजोर द्वितीय सदन है वो लोकसभा है ब्रिटेन का। संविधान संशोधन विधेयक व साधारण विधेयक पर दोनों सदनों की शक्तियां समान हैं, ये कहीं भी आ सकते हैं और दोनों की शक्तियां बिल्कुल समान इस मुद्दे पे। धन विधेयक यानी वित्त विधेयक पे इतना ही है कि ये सर्वप्रथम प्रतिनिधि सभा में प्रस्तुत होता है, लेकिन एक बार प्रस्तुत होने के बाद दोनों की शक्तियां एकदम बराबर हो जाती है। विशेष शक्तियां हैं। क्यों कहते हैं कि वहां की सीनेट है वो शक्ति शक्तिशाली द्वितीय सदन है, वो इसलिए क्योंकि वहां संवैधानिक पदों पर राष्ट्रपति द्वारा जो नियुक्तियां की जाती है वो बगैर सीनेट की सहमति के नहीं की जाती। जितने भी बड़े पद हैं, चाहे वो न्यायाधीशों के पद हो, चाहे राष्ट्रपति के जो सचिव सेक्रेटरी या जिनको अपने मंत्री बोलते हैं वो उनकी नियुक्ति हो, ये नियुक्तियां तभी हो सकती है जब वहां सीनेट की सहमति मिल जाए। ये महाभियोगों की जांच करती है। मतगणना, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव की मतगणना जब होती है तो वो सीनेट का अध्यक्ष ही करवाता है, सीनेट का सभापति करवाता है, सीनेट का अध्यक्ष करवाता है, प्रेसिडेंट ऑफ सीनेट, सीनेट का अध्यक्ष ये करवाता है मतगणना। विदेशी संधियों का अनुमोदन भी सीनेट के द्वारा ही किया जाता है। तो विशेष करके नियुक्तियों के संदर्भ में, महाभियोगों की जांच के संदर्भ में और विदेशी संधियों का अनुमोदन जब तक सीनेट नहीं करेगी तब तक वो विदेशी संधि और समझौते लागू नहीं होंगे। इस वजह से हम ये कहते हैं कि वहां का सीनेट संसार का सबसे शक्तिशाली द्वितीय सदन है। सम्मेलन समिति में अग्रणी, अगर वहां दोनों सदनों में विवाद हो जाए किसी भी विषय पर तो वहाँ कॉन्फ्रेंस कमेटी बैठती है, जिसमें दोनों सदनों से तीन तीन सदस्य लिए जाते हैं। लेकिन ये सीनेटर हैं, ये बहुत वाकपटु इंटेलिजेंट होते हैं। तो वो क्या करते हैं, जिस कानून के ऊपर दोनों के मध्य, जिस विधेयक पे दोनों के मध्य विवाद होता है, ये सीनेटर अपनी प्रतिभा की वजह से हाउस ऑफ़ रिप्रेजेंटेटिव के जो सदस्य हैं, जिनको कांग्रेसमैन कहा जाता है, उनके सदस्यों को अपने मत मानने के लिए ये एग्री कर लेते हैं, राज़ी कर लेते हैं। तो सम्मेलन समिति में भी विवाद होने के ऊपर भी सीनेट है, वो हावी रहती है प्रतिनिधि सभा के ऊपर। अन्वेषण की शक्ति, यानी ये कहीं भी भ्रष्टाचार के ऐसे आरोप लगाते हैं तो इसके पास अन्वेषण की शक्ति है। ये अपनी एक कमेटी बना के और देश में घटने वाले किसी भी भ्रष्टाचार या बड़े मुद्दे की जाँच करवा सकती है, ये सीनेट के पास शक्ति है। तो ये हमने देखा कि चाहे विदेशी संधियाँ हो, चाहे बड़ी पदों के ऊपर नियुक्तियाँ हो, चाहे अन्वेषण यानी जाँच कराने की शक्ति है या सम्मेलन समिति में किसी मुद्दे के ऊपर अग्रणी भूमिका निभाना, ये बताता है कि वहाँ सीनेट सबसे शक्तिशाली द्वितीय सदन है। विशेष विशेष शब्दावली, हम इनकी चर्चा करते हैं, कौन सी विशेष शब्दावली? फिलिबिस्टर, जिसका संबंध सीनेट से है, इसका संबंध ये वो शब्दावलियाँ हैं जो सीनेट में प्रयुक्त होती है। फिलिबस्टर, देखिए इसकी तो आपने बहुत सुना है। फिलिबस्टर में जो सीनेट के सदस्य हैं, ये इसका आ, किसी भी विधेयक को रोकने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, क्योंकि सीनेट में विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है और एक बार आप बोलना शुरू कर देते हैं आपको फिर रोक का टोका नहीं जा सकता। तो ये क्या करते हैं, किसी भी विधेयक को अटकाने के लिए उसके ऊपर लंबे लंबे भाषणबाजी करते हैं। तो ये होते हैं फिलिबस्टर। सीनेटीय शिष्टाचार, सीनेटीय शिष्टाचार भी वहां संसदीय शक्तियों के ऊपर डाका है। कोई भी नियुक्ति होगी तो उसके ऊपर सीनेट की अनुमति ज़रूरी है, लेकिन किसी राज्य के अंदर नियुक्तियाँ करनी है मान लेते हैं, क्योंकि किसी भी राज्य के अंदर संघीय सरकार के बहुत सारे पद होते हैं, जैसे जिला न्यायालय है, जिला न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्तियाँ करनी है या नियुक्ति करनी है तो पूरी सीनेट से नहीं पूछा जाता, बल्कि उस राज्य के सीनेटर राज़ी हैं तो राष्ट्रपति क्या करता है, उनकी नियुक्तियाँ कर सकता है। दो, एक राज्य के दो सीनेटर, उनकी जो अनुमति है वो पूरे सीनेट की अनुमति मानी जाती है। तो राष्ट्रपति क्या करता है, किसी भी राज्य के जो सीनेटर हैं उनसे सेटिंग टाइम कर लेता है। जैसे उसको किसी भी राज्य में दस नियुक्तियाँ करनी है तो वो क्या करता है, जो दो सीनेटर हैं, कुछ उनकी, उनके अकॉर्डिंग नियुक्तियाँ कर देता है, कुछ अपनी नियुक्तियाँ कर लेता है, फिर पूरे सीनेट से अनुमोदन की जरूरत नहीं पड़ती, ये सीनेट को बाईपास कर दिया जाता है। तो ये इसको सीनेटीय शिष्टाचार बोलते हैं। दो सीनेटरों की अनुमति संपूर्ण सीनेट की अनुमति मानी जाती है। अवकाश नियुक्तियाँ, कई बार जब सीनेट किसी नियुक्ति को होने नहीं देती तो राष्ट्रपति क्या कर देते हैं, ये जब अवकाश के ऊपर जाती है, सीनेट का अधिवेशन नहीं चला उस टाइम नियुक्तियाँ करते हैं, फिर अगर वापस हटा देती है तो वापस अवकाश हट पे वापस उनकी नियुक्तियाँ कर देते हैं ये, तो इसको अवकाश नियुक्तियाँ कहते हैं। यानी ये भी राष्ट्रपति के द्वारा सीनेट को बाईपास करने का एक तरीका है। कार्यकारी समझौते, जो भी अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ और समझौते अगर वो आपको करने हैं, राष्ट्रपति को करने हैं, तो समझौते जरूर राष्ट्रपति करके आता है, लेकिन सीनेटीय अनुमोदन आवश्यक है विदेशी संधि और समझौतों के ऊपर। तो राष्ट्रपति क्या करता है कि वो अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते के बजाय उनको कार्यकारी समझौते नाम दे देता है, फिर सीनेट की अनुमति की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। तो ये विशेष शब्दावली है जिसका संबंध वहाँ सीनेट से, फिलिबस्टर सीनेट या शिष्टाचार वगैरह, या अवकाश नियुक्तियाँ और कार्यकारी समझौते हैं, ये तो राष्ट्रपति द्वारा सीनेट को कमजोर करने के तरीके हैं, कार्यपालिका के द्वारा विधायिका के ऊपर हावी होने के तरीके हैं ये दो। तो अब हम चर्चा करेंगे प्रतिनिधि सभा, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, ये वहाँ का लोकप्रिय सदन है। इसके सदस्य है 435 और ये जनसंख्या के आधार के ऊपर प्रत्येक राज्य में वहाँ बांट दिए गए हैं। इनका निर्वाचन प्रत्यक्ष होता है और स्थानीयता का नियम है कि अगर आपको कहीं से भी कांग्रेसमैन बोलते हैं प्रतिनिधि सभा के सदस्य को, कांग्रेसमैन का चुनाव लड़ना है तो आप जहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं उस क्षेत्र का आपको सदस्य होना जरूरी है। ये वहाँ परंपरा है, संविधान में लिखा हुआ नहीं है। दो वर्ष का कार्यकाल होता है, यानी प्रतिनिधि सभा का स्थायी सदन नहीं है, इसका कार्यकाल दो ही वर्ष है। सीनेट एक स्थायी सदन है, उसके सदस्य का कार्यकाल दो साल है, लेकिन यहाँ तो प्रतिनिधि सभा का कार्यकाल दो साल है। जैसे अपने लोकसभा पाँच साल के लिए बनती है तो दो साल के लिए बनती है, लेकिन ये स्थायी इसमें है कि यहाँ का राष्ट्रपति है, इसको समय से पूर्व भंग नहीं कर सकता। वही बनेगा जो 25 वर्ष की आयु ले चुका हो, वो प्रतिनिधि सभा का सदस्य बन सकता है। गणपूर्ति वही स्पष्ट बहुमत है, कुल सदस्य संख्या के आधे से एक ज्यादा। एक है यहाँ एक शब्दावली और विशिष्ट प्रावधान चलता है, वो है जेरीमैंडरिंग या गेरीमैंडरिंग। यहाँ जनसंख्या जनगणना के बाद जब यहाँ मतदान क्षेत्रों का, क्योंकि ये भी जो चुनाव होते हैं प्रतिनिधि सभा के सदस्यों के, ये चुनाव क्षेत्रीय आधार पे होते हैं, यानी पूरे देश को विभिन्न राज्यों के अकॉर्डिंग, जनसंख्या के अकॉर्डिंग 435 भागों में बांट दिया गया है। तो इन निर्वाचन क्षेत्रों का अगर परिसीमन करना हो, यानी दोबारा सीमांकन करना हो, तो ये राज्य के द्वारा किया जाता है। अपने यहाँ तो ये कार्य चुनाव आयोग को सौंपा हुआ है, एक निष्पक्ष न्यायाधीश उसकी अध्यक्षता करता है, लेकिन वहाँ परिसीमन राज्यों का काम है। तो राज्यों के जो राज्यपाल हैं, जिनका नाम एक बार जेरी था, उन्होंने क्या किया, एक अजीब सा ऐसा क्षेत्र बनाया कि विपक्षी दल के जो वोटर थे वो तो बिखर गए और जो सत्ताधारी दल था उसके जो वोटर्स थे वो इकट्ठे हो गए। ये इसलिए किया जाता है ताकि सत्ताधारी दल है उसके सदस्य ज्यादा से ज्यादा जीत सके उस राज्य के अंदर। तो ये एक परिसीमन करने का एक भ्रष्ट तरीका है जेरीमैंडरिंग, जिसका संबंध प्रतिनिधि सभा से है। देखिए फिलिबिस्टर अलग होता है, फिलिबिस्टर होता है लंबे चौड़ी बकवास करना, जेरीमैंडरिंग होता है भ्रष्ट तरीके से परिसीमन करना। पदाधिकारी स्पीकर है नैन्सी पेलोसी, यानी पदाधिकारी स्पीकर, मैं, मैं कह रहा हूं स्पीकर है तो यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का जो अध्यक्षता करता है वो स्पीकर, अभी वर्तमान नैन्सी पेलोसी है। वहां एक नेता बहुमत पाया जाता है, मेजोरिटी लीडर पाया जाता है। मेजोरिटी लीडर वो होता है कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में जिस दल की सदस्य संख्या ज्यादा है उसको नेता बहुमत बोलते हैं और जिसकी सदस्य संख्या कम है उसको नेता अल्पमत बोलते हैं। और अमेरिका में यह भी जरूरी नहीं है कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का सदस्य या स्पीकर वही होगा जो कि राष्ट्रपति का दल है, ऐसा भी नहीं है। राष्ट्रपति किसी और दल का हो सकता है और स्पीकर किसी और दल का हो सकता है। प्रतिनिधि सभा विश्व का सबसे दुर्बल सदन है क्योंकि सीनेट ने यहाँ बहुत सारी शक्तियां इकट्ठी कर ली है। लोस्की का यह कहना है कि ये महान राष्ट्र के लिए एक अनुपयुक्त सदन है। देखिए आप बहुत सारी कोटेशन नहीं करें, तो मुख्य मुख्य कोटेशन हमने लिख दी है, मैंने कोशिश की है कि महत्वपूर्ण कोटेशन मैं लिख दूं सारी। तो ये एक महान राष्ट्र के लिए अनुपयुक्त सदन किसने कहा है? हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव को वो लोस्की ने कहा है। तो ये हमने जो पदाधिकारी किए हैं ये प्रतिनिधि सभा के किए हैं। तो प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर कहा जाता है, नेता बहुमत, नेता अल्पमत, ये सारी पद हमने किए हैं। अब आगे बढ़ते हैं, विशिष्ट तथ्य, समिति व्यवस्था व पिजन होलिंग, इन दोनों की चर्चा करने बहुत ही महत्वपूर्ण शब्दावली है। अमेरिका में जैसे कोई विधेयक आता है तो ब्रिटेन और भारत की की बजाय यहाँ एक अलग व्यवस्था है। ब्रिटेन में और भारत में पहले किसी भी विधेयक जब सदन में आता है, किसी भी सदन में, उसके ऊपर प्रथम वाचन होता है, फिर द्वितीय वाचन होता है और उसके बाद उसको समिति को सौंपा जाता है, प्रवर समिति को। लेकिन अमेरिका में प्रथम वाचन के बाद ही प्रवर समिति को सौंप दिया जाता है। अब वो समितियाँ ही निश्चय करती है कि विधेयक ज़िंदा रहेगा या मरेगा, ये समितियाँ निर्णय करती है। भारत में और ब्रिटेन में ऐसा नहीं है। ब्रिटेन और भारत में किसी भी विधेयक का जो अंतिम निर्णय है कि ये पारित करना, ये नहीं पढ़ना, ये सदन खुद करता है, समितियाँ नहीं करती। समितियों का तो एक ही काम है, प्रवर समितियों का, जो विधेयकों के ऊपर विचार करती है कि आप तो इस पे विचार कीजिए, इसमें कोई अगर संशोधन करना है कोई भी, तो उस संशोधन को आप संशोधन सहित अपनी जो रिपोर्ट है, अपनी सिफारिश है, वो सदन में प्रस्तुत कर दीजिए। बाकी सदन का काम है। तो यहाँ समितियाँ किसी भी विधेयक को रोक नहीं सकती, उसके जीवन को समाप्त नहीं कर सकती, बल्कि उसमें संशोधन सुझा सकती है, उसको अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करना ही होगा। लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं है। फाइनर कहते हैं कि ये सदन की वास्तविक विधानसभाएँ हैं। ये दो कोटेशन देख लेना। यहाँ की जो समितियाँ हैं, यही है वास्तविक विधानसभाएँ, क्योंकि ये जीवन और मरण का निर्णय ये करती है। वुड्रो विल्सन जो कि वहाँ राष्ट्रपति बन हैं, रह चुके हैं, वो इसको लघु विधानसभाएँ, लिटिल असेंबलीज बोलते हैं समितियों को, क्योंकि समितियाँ अगर चाहे तो किसी भी विधेयक को समाप्त कर सकती है, उनके लिए प्रतिवेदन प्रस्तुत करना दोबारा आवश्यक नहीं है। इसीलिए एक शब्दावली आई है पिजन होलिंग, यानी कबूतर के दड़बे में धकेल देना, जहाँ से कोई चीज फिर बाहर नहीं आती। तो समितियाँ इतनी मजबूत होती है कि वो किसी भी विधेयक का जन्म भी समाप्त कर सकती है, यानी उसको मरणान स्थिति में पहुँचा सकती है, उसकी डेथ कर सकती है, उसको समाप्त कर सकती है। इसी व्यवस्था को बोलते हैं पिजन होलिंग, यानी पिजन के होल में डाल देना, दड़बे में डाल देना, ताकि उसके बाद वो बाहर नहीं आता, वो यानी वो फाड़ के फेंक देना कह सकते हैं हम उसको, विधेयक को। उसके बाद उस पर चर्चा ही बंद हो जाती है, वो सदन में आता ही नहीं है दोबारा। तो वहां ये काम है कमेटियां ही करती है। तो ये हमने शब्दावली देखी पिजन होलिंग। अब हमने ये देखा कि वहां प्रथम वाचन, फिर समिति स्तर, फिर समिति ने या तो पिजन होलिंग कर दी और पिजन होलिंग से बच गया तो फिर द्वितीय वाचन, फिर तृतीय वाचन, उसके बाद विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है। राष्ट्रपति के पास क्यों, क्या ऑप्शन है? अगर कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा है और अभी उसके काफी दिन पड़े हैं, तो विधेयक को राष्ट्रपति के पास साइन होने के लिए गए हुए दस दिन हो गए हैं और कांग्रेस का सदन चल रहा है और राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं, तो इसका यह मतलब माना जाता है कि राष्ट्रपति ने अनुमति दे दी है, भले ही राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर नहीं किए। तो ये है, अगर दस दिन हो गए हैं और अभी भी अधिवेशन चल रहा है, तो राष्ट्रपति की अनुमति मानी जाती है। दूसरा, राष्ट्रपति दो प्रकार के वीटो का प्रयोग कर सकता है, विलंबकारी निषेधाधिकार व विशेषित वीटो। राष्ट्रपति के पास जब कोई विधेयक आता है तो राष्ट्रपति उसको पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है कांग्रेस को कि आप उस पर पुनः विचार कीजिए, तो इसको हम विलंबकारी वीटो बोलते हैं। अगर कांग्रेस दोबारा उसी विधेयक को दो तिहाई बहुमत से पारित करके वापस राष्ट्रपति के पास भेज दे तो फिर राष्ट्रपति को हस्ताक्षर करना ही होगा। तो यानी ये अपनी विशेषित वीटो बोलते हैं इसको, जेबी वीटो। जब 10 दिन से कम हो, यानी अधिवेशन पूरा होने वाला है कांग्रेस के दोनों सदनों का, 8 दिन बचे हैं और राष्ट्रपति को कोई विधेयक पसंद नहीं है, तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, उस पर साइन नहीं करते बल्कि साइड में रख देते हैं। इसको हम जेबी वीटो बोलते हैं। नहीं तो हाँ करते हैं, नहीं ना करते हैं। 8 दिन बाद ही वो उसका कांग्रेस का जो अधिवेशन है वो कंप्लीट हो जाता है। दस ग्यारह दिन हो तो, तो कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि 10 दिन तक नहीं किया है, जेब में रख लिया तो अपने आप पारित माना जाएगा। अब दिन ही 8 बचे हैं। राष्ट्रपति ऐसा करता क्यों है? क्योंकि अमेरिका में जो अंतिम दिन होते हैं अधिवेशन के, उस टाइम बहुत तेजी से कम विचार विमर्श के से भी बहुत सारे विधेयकों को कांग्रेस पारित करके राष्ट्रपति के पास साइन होने के लिए भेज देती है। तो राष्ट्रपति अंतिम समय में फिर इसको जेब में रख लेते हैं, जब दिन 10 से कम बचे हों अधिवेशन के, उसको जेबी वीटो बोलते हैं। एक और शब्दावली चलती है लोबिंग और लॉन्ग रोलिंग। लोबिंग अमेरिका में दबाव समूहों से संबंधित एक शब्दावली है, यानी दबाव समूह लॉबी के अंदर जाके, लॉबिंग करने का तात्पर्य है कि दबाव समूह के द्वारा कांग्रेस के सदस्यों को राजी करना स्वयं के हितों की पूर्ति के लिए, स्वयं के हित में कानून बनाना लॉबिंग कहलाता है। लॉन्ग रोलिंग, ये जो लॉन्ग रोलिंग है ये प्रतिनिधि सभा में ज्यादा चलती है। लॉबिंग तो सब जगह ही होती है, सीनेट में भी होती है और कांग्रेस में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में होती है, लेकिन रो-, लॉन्ग रोलिंग है ये ज्यादा प्रतिनिधि सभा में होती है। लॉन्ग रोलिंग में क्या है कि जो प्रतिनिधि सभा के सदस्य हैं उसमें जो सत्ताधारी दल है और विपक्षी दल है, किसी मुद्दे के ऊपर वो अपने फायदे के लिए दोनों एक हो जाते हैं, यानी पक्ष और विपक्ष वहां भेद मिट जाता है। ये सब हितों की पूर्ति के लिए आपस में एक होना, लुढ़क लुढ़कते एक हो जाते हैं, इसको लॉन्ग रोलिंग बोलते हैं। ये प्रतिनिधि सभा में होता है कि इसमें सत्ताधारी दल और विपक्षी दल दोनों किसी मुद्दे के ऊपर अपने सब हितों की पूर्ति के लिए सदस्यों का एक होना लॉन्ग रोलिंग।
पोर्क बैरल, पोर्क पोर्क होता है सुअर का मांस, बैरल होता है ये जो नाप आता है। आपने देखा होगा कि पेट्रोल भी बैरल में नापा जाता है, तो ये मांस भी बैरल नाप होता है, पोर्क बैरल। पोर्क बैरल का तात्पर्य है कि सुअर के मांस का जो पूरा डिब्बा वो अपने पास ले लेना, इसको पोर्क बैरल कहते हैं। पोर्क बैरल भी प्रतिनिधि सभा में ज्यादा होता है। प्रतिनिधि सभा के जो कार्यकाल है वो दो वर्ष है। दो वर्ष बाद प्रतिनिधि सभा के सदस्य को जाना होगा जनता के सामने और चुनाव जीतना है। तो वो क्या करता है, अपने जीत को सुनिश्चित करने के लिए कोशिश ये करता है कि जो राष्ट्रीय फंड है यानी राष्ट्रीय निधि है, उसका ज्यादा से ज्यादा पैसा अपने क्षेत्र में ले जाके और अपने मतदाताओं को खुश करने की कोशिश करता है। यानी पूरा जो पोर्क बैरल है वो अपने निर्वाचन क्षेत्र में उड़ेलने की कोशिश करता है। यानी राष्ट्रीय धन का जो प्रवाह है, जो खर्च है, वो अपने निर्वाचन क्षेत्र में ले जाने की कोशिश करता है। इसको पोर्क बैरल बोलते हैं। फिलिबिस्टर देखा हमने, ये सीनेट में चलता है। विधेयक को रोकने के लिए लंबी चौड़ी भाषणबाजी और बकवास। जेरीमैन जेरीमैंडरिंग हमने देखी थी, ये निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन है जिसका संबंध प्रतिनिधि सभा से है। प्रतिनिधि सभा के सदस्यों के निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन, क्योंकि उसमें तो दिक्कत ही नहीं है, वो तो दो ही भागों में बंटेंगे, वो तो जो ये है सीनेटर है वो तो प्रतिनिधि सभा से संबंधित है। अब सीनेट में गुबरनटोरियल नियुक्तियां, ये गुबरनटोरियल नियुक्तियां, इसका संबंध सीनेट से आप याद रखें। ये वो नियुक्तियां हैं कि बाई चांस अगर किसी भी सीनेटर का पद आकस्मिक रूप से रिक्त हो जाए और अभी उसका कार्यकाल शेष है अभी भी, तो क्या करता है, जब तक चुनाव वगैरह नहीं होते, आम चुनाव नहीं होते जब तक सीनेट के, तो उस अवधि तक के लिए वहां का जो गवर्नर है वो किसी सदस्य को उस एक कार्यकाल के लिए सीनेटर नियुक्त कर देता है। तो इसको गुबरनटोरियल नियुक्तियां कहा जाता है। यानी गवर्नर के द्वारा, वैसे तो जनता के द्वारा निर्वाचन किया जाता है, लेकिन कई बार जब तक चुनाव नहीं होता तब तक कुछ समय के लिए गवर्नर भी ऐसा काम कर सकता है, सीनेटर की नियुक्ति कर सकता है। एक क्रिसमस ट्री विधेयक, क्रिसमस ट्री विधेयक वो विधेयक होता है जो विधेयक किसी एक लॉबिंग की वजह से किसी विशेष वर्ग को फायदा पहुंचाने के लिए लाया जाता है। तो ये बहुत सारे विरोधी प्रस्तावों को जो अपनी तरफ खींचता है, जिसमें बहुत सारे संशोधन सुझाए जाते हैं, हर एक सदस्य जिसके ऊपर संशोधन लाना चाहता है उसका विरोध करता है, तो ऐसे विधेयक को क्रिसमस ट्री विधेयक बोलते हैं। यानी जो विरोधी प्रस्ताव आम को खींचता है अपनी तरफ, विरोधी प्रस्ताव बहुत ज्यादा खींचता है उसको बोलते हैं, जिसके विरोध में बहुत सारे प्रस्ताव रखे जाते हैं। तो पोर्क बैरल, फिलिबस्टर, जेरीमैंडरिंग, गुबरनेटोरियल नियुक्तियां, क्रिसमस ट्री विधेयक, ये सब क्या थे, ये हमने चर्चा की। अब है फ्रांसीसी संसद। ये द्विसदनात्मक है। इसका जो उच्च सदन है वो सीनेट है और जो निम्न सदन है वो नेशनल असेंबली है। आप इसको निम्न सदन बोलो या लोकप्रिय सदन बोलो। सीनेट एक स्थायी सदन है। सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष है। ले स्थायी सदन है, कार्यकाल छह वर्ष है, लेकिन तीन वर्ष में आधे। भारत में दो वर्ष में एक तिहाई होते हैं, जबकि वहां तीन वर्ष में आधे सदस्य रिटायर होते हैं। प्रत्येक तीन वर्ष पर आधे सदस्य। अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। वहां के जो मेयर वगैरह हैं, काउंटियों के विभिन्न प्रकार के जो और सरकारी प्रतिनिधि हैं, वो चुनाव करते हैं, यानी जनता पॉपुलर वोट से नहीं चुनती इनको, इनका चुनाव अप्रत्यक्ष होता है। वो बनेगा जिसकी आयु चौबीस वर्ष है। ये संख्या याद रह जाए तो ठीक है। सभापति, सीनेट का जो सभापति होता है वो सीनेटर अपने में से ही चुनते हैं, और वहां ये राष्ट्रपति के बाद प्रोटोकॉल में दूसरे नंबर का पदाधिकारी है, क्योंकि जब राष्ट्रपति के पद के ऊपर अगर आकस्मिक रिक्ति हो जाए तो फ्रांस में उपराष्ट्रपति का पद नहीं है। फ्रांस में उपराष्ट्रपति पद नहीं है। अमेरिका में तो है लेकिन फ्रांस में नहीं है। तो फिर वहां कौन संभालेगा? राष्ट्रपति पद आकस्मिक रिक्त हो गया तो उसका उत्तराधिकारी है वो सीनेट का सभापति होगा, और वो शेष कार्यकाल के लिए नहीं बनता, बल्कि वो तब तक ही बनता है जब तक कि नए राष्ट्रपति का चुनाव नहीं हो जाता, यानी शेष अवधि तक के लिए नहीं बल्कि नए निर्वाचन तक बनता है। जैसे भारत में है, भारत में अगर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बन गए हैं राष्ट्रपति पद की आकस्मिक रिक्ति की वजह से, तो वो तभी तक रहेंगे उस पद पे जब तक कि नए राष्ट्रपति का चुनाव नहीं हो जाता। लेकिन अमेरिका में ऐसी व्यवस्था नहीं है। अमेरिका में पुनः निर्वाचन नहीं होता, बल्कि शेष कार्यकाल तक उपराष्ट्रपति ही राष्ट्रपति का पद ग्रहण करते हैं।
फ्रांस में एक अल्टरनेट उम्मीदवार और होते हैं। ये मजेदार व्यवस्था सिर्फ फ्रांस में है, वैकल्पिक उम्मीदवारों की, और वहां के सीनेट में है ये। हर एक सीनेटर अपना एक वैकल्पिक सदस्य भी खड़ा करता है। अगर सीनेटर के पद की आकस्मिक रिक्ति हो जाए तो वो वैकल्पिक सदस्य उसके स्थान के को ग्रहण कर लेता है, वो होता है वैकल्पिक उम्मीदवार, अल्टरनेट कैंडिडेट होता है ये। तो ये हमने सीनेट की चर्चा की। याद रखें कि इसका सभापति होता है वो राष्ट्रपति पद का उत्तराधिकारी होता है, और सीनेट, सीनेट के जो सदस्य हैं ये वैकल्पिक सदस्य को भी अपने साथ रखते हैं। यानी इसका सीनेटर का सदस्य का चुनाव होगा तो इसके साथ साथ इसके वैकल्पिक सदस्य का चुनाव भी होता है। ये है राष्ट्रीय सभा, नेशनल असेंबली, ये निम्न सदन है। इसमें 577 सदस्य हैं जिनको डेप्यूटीज कहा जाता है। सीनेट में सीनेटर और नेशनल असेंबली में डेप्यूटीज। निर्वाचन इनका पॉपुलर वोट से होता है, यानी लोक सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र यानी एक जगह से एक ही व्यक्ति जीत के आएगा। पूरे देश को 577 भागों में बांट दिया गया है। और द्वितीय मतपत्र योजना है, इसका तात्पर्य है आपको कुल वोटों का 50% प्लस एक यानी स्पष्ट बहुमत प्राप्त करना है। अगर नहीं है तो फिर दोबारा वोटिंग होती है वहां। आयु निर्धारित नहीं, 18 वर्ष का वो जो सीनेटर है, वो सॉरी जो फ्रांसीसी नागरिक है, वो भी प्रतिनिधि सभा का सदस्य बन सकता है। अवधि, अवधि तो वैसे तो 5 वर्ष है, लेकिन राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री व दोनों सदनों के सभापतियों से परामर्श करके 5 वर्ष से पूर्व भी भंग कर सकते हैं। यानी राष्ट्रपति के पास ये विशेष अधिकार है कि वो इस नेशनल असेंबली, वहां के लोकप्रिय सदन को भंग कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले वो प्रधानमंत्री और दोनों सदनों के सभापतियों से परामर्श लेते हैं। लेकिन ये परामर्श लेते हैं, मानना जरूरी नहीं है। यानी अंतिम इच्छा राष्ट्रपति की है कि वो नेशनल असेंबली, वहां के लोकप्रिय सदन को भंग कर सकते हैं। अब वहां एक शब्दावली चलती है, संसद की कांग्रेस। इसका तात्पर्य है कि जब वहां के दोनों सदन एक साथ बैठते हैं तो उसको बोलते हैं संसद की कांग्रेस। दोनों सदनों का एक साथ संयुक्त होना, ये दो मुद्दों पे हो सकता है। जब संविधान में संशोधन करना हो तो दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है, या राष्ट्रपति के अभिभाषण सुनने के लिए ये ज्वाइंट सिटिंग वगैरह करते हैं, संयुक्त बैठक करते हैं, इसको बोलते हैं संसद की कांग्रेस।
कांग्रेस ऑफ़ पार्लियामेंट या संसद की कांग्रेस का तात्पर्य दोनों सदनों का इन मुद्दों के ऊपर संयुक्त बैठक करना। निर्वाचित पद संचय, ये भी फ्रांस के विशेषता, ये शब्दावली ध्यान रखना आप। एक तो वैकल्पिक उम्मीदवार सीनेट के अंदर और एक निर्वाचित पद पद संचय। निर्वाचित पद संचय का तात्पर्य है कि पदों का संचय कर लेना। यहाँ के जो संसद के सदस्य हैं, वो संसद सदस्य के अलावा और भी पदों के ऊपर बैठे रहते हैं। वो वहाँ के काउंटीज वगैरह के मेयर बने रहते हैं, यानी नगर पालिकाओं के अध्यक्ष बने रहते हैं और भांति भांति के पद वो ग्रहण किए रहते हैं। यानी एमपी है, वो और बहुत सारे पदों के ऊपर रहता है। तो इसलिए ना वो बाकी पदों के ऊपर तो रुचि लेता है, लेकिन वो संसद के कार्यों में बहुत कम रुचि लेता है। तो निर्वाचित पद संचय का तात्पर्य है कि वहाँ के संसद के जो सदस्य हैं, वो संसद सदस्य के अलावा और बाकी पदों के ऊपर भी बैठे रहते हैं। यानी बहुत सारे पदों का एक साथ इकट्ठा करके रखते हैं। अब स्विट्जरलैंड की चर्चा करें। यहाँ संघीय सभा, फेडरल असेंबली, पहले तो यहीं से ध्यान रखना, आप स्विट्जरलैंड के बारे में ज़्यादा कुछ मत करना, इतना याद रखना कि इनके नाम क्या है। यहाँ जिसे हम संसद बोलते हैं, अमेरिकन जिसे कांग्रेस बोलते हैं, स्विट्जरलैंड वाले उसे फेडरल असेंबली बोलते हैं, संघीय सभा बोलते हैं। इसके दो सदन है, एक है नेशनल काउंसिल। देखिए फ्रांस में नेशनल असेंबली थी, फ्रांस में नेशनल असेंबली, और स्विट्जरलैंड में नेशनल काउंसिल है। ये लोकप्रिय सदन है, ये वैसे ही है जैसे अपने यहाँ लोकसभा है। दूसरा है राज्यों की परिषद, काउंसिल ऑफ़ स्टेट्स है। ये वैसे ही है जैसे अपने यहाँ राज्यसभा है। ये वहाँ का दूसरा सदन है। संघीय सभा, वहाँ संघीय सभा है, यानी वहाँ की जो फेडरल असेंबली है वो बाईकैमरल है, नेशनल काउंसिल और काउंसिल ऑफ़ स्टेट्स से मिलकर बनी है। संघीय सभा वहाँ संप्रभु नहीं है। कारण यह है, एक तो संघातक व्यवस्था और कठोर संविधान है, यानी राज्य भी बहुत सारे मुद्दों के ऊपर कानून बनाते हैं, अकेली संसद नहीं बनाती जैसा कि ब्रिटेन में है। दूसरा वहाँ लोक निर्णय है, रेफरेंडम है, किसी भी कानून के ऊपर जनता से पूछना पड़ता है कि आपको मान्य है या नहीं है, या बहुत सारे कानूनों का आरंभ भी है वो वहाँ की जनता कर सकती है, इनिशिएटिव आरंभक भी है वो। तो ये था स्विट्जरलैंड की विधायिका कैसी है, संघीय सभा फेडरल असेंबली, ये द्विसदनात्मक है, हमने देखी। राष्ट्रीय परिषद, नेशनल असेंबली, निम्न सदन यानी लोकप्रिय सदन, राष्ट्रीय परिषद वहां का निम्न और लोकप्रिय सदन है। कार्यकाल उसका चार वर्ष है। देखिए यहाँ दोनों सदनों का कार्यकाल चार वर्ष है और चार वर्ष बाद पूरे का पुनर्गठन होता है। संख्या दो सौ है और जो चुनाव होते हैं वो फर्स्ट पास्ट the post के अकॉर्डिंग नहीं होते, बल्कि आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार के ऊपर है और बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र है। गणपूर्ति है वो एक सौ एक है, इन दो में से स्पष्ट बहुमत आपको लाना होगा। ये है गणपूर्ति। सीनेट द्वितीय सदन या उच्च सदन, संरचना छियालीस सदस्य है, बीस कैंटन से है, यानी बीस कैंटन से दो आएंगे तो चालीस तो वो आ गए, और अर्ध कैंटन से एक ही आता है, तो छह अर्ध कैंटन है वहां, तो छह वहां से आ गए क्योंकि एक से एक आता है, तो बीस तो पूर्ण कैंटन है वहां से दो चालीस ये, और छह अर्ध कैंटन से एक एक, तो ये हो गए छह, तो ये छियालीस है टोटल। चुनाव इनका प्रत्यक्ष रूप से यानी जनता के द्वारा किया जाता है, पॉपुलर वोट्स पड़ते हैं। कार्यकाल इसी का भी चार वर्ष है। देखिए सीनेट यहाँ का कोई स्थायी सदन नहीं है, बल्कि यहाँ के दोनों ही सदन इनका कार्यकाल चार वर्ष है। अध्यक्ष दोनों ही सदनों का जो अध्यक्ष है उनका कार्यकाल एक वर्ष है, ये विशेष है देखिए, और एक वर्ष के बाद वो दोबारा नहीं बन सकते, यानी हो सकता है तीसरे साल बन जाए, लेकिन लगातार वो दो बार नहीं रह सकते। तो अध्यक्ष दोनों ही सदनों के अध्यक्ष का कार्यकाल एक वर्ष है, दोनों ही सदनों का कार्यकाल चार वर्ष है, और विशेष ये कि दोनों ही सदनों को उनके कार्यकाल पूर्ण होने से पहले भंग नहीं किया जा सकता, दोनों ही सदनों को भंग नहीं किया जा सकता, ये भी है। संयुक्त संसदीय सभा, यूनाइटेड फेडरल असेंबली, इसका तात्पर्य है दोनों सदनों का एक साथ संयुक्त बैठक करना। ये कब होती है संयुक्त बैठक? जब संघीय कार्यपालिका के सदस्यों का निर्वाचन करना हो। संघीय कार्यपालिका के सदस्यों का निर्वाचन यानी जब मंत्री बनाने हो तब ये दोनों एक साथ बैठती है। न्यायाधीशों का चुनाव करना हो, यानी न्याय, देखिए स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है और चीन भी एक ऐसा देश है, दोनों ही देशों के अंदर न्यायाधीश हैं, उनका चुनाव किया जाता है वहां की संसद के द्वारा। जब इकाइयों के बीच यानी कैंटन के बीच को क्षेत्राधिकार को लेकर झगड़े हो जाते हैं तब संयुक्त बैठक बैठती है, जिसको संयुक्त संसदीय सभा बोलते हैं। और क्षमादान के प्रार्थना पत्र जहां अमेरिका और भारत में राष्ट्रपति सुनते हैं, वहां इनके ऊपर जो विचार करती है वो दोनों सदन संयुक्त रूप से बैठ के संयुक्त बैठक में विचार करते हैं।
ये हमने चार देशों की विधायिका की, ब्रिटेन, यूएसए, फ्रांस और स्विट्जरलैंड। अब हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। लॉर्ड सभा को इंग्लैंड की लोकतांत्रिक प्रणाली में एक कुलीन तंत्रीय संस्था कहा जा सकता है, बिल्कुल कहा जा सकता है, इस क्योंकि इसकी सदस्यता का आधार वंशानुगत है, बिल्कुल सही है। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि ये वंशानुगत आधार पर बनती है। ब्रिटिश संसद के संदर्भ में स्टेट ओपनिंग का तात्पर्य क्या है? ये है, जब हर साल के जब प्रथम सत्र शुरू हो तो वहां के राजा लॉर्ड सभा और हाउस ऑफ कॉमन्स एक साथ समवेत होती है तो होता है ये। किस ब्रिटिश प्रधान ने लॉर्ड सभा को अप्रतिनिधिक अनुत्तर अनुपस्थित सदन कहा था? ये तो अभी करके हटने हैं, वो थे विंस्टन चर्चिल। सीनेट के सामने फिलिबस्टर का क्या तात्पर्य क्या है? ये है सदन में अनावश्यक रूप से अवरोध पैदा करना, वाद विवाद करना। सीनेटीय शिष्टता का अर्थ क्या है? आप देखिए, बताइए उत्तर। ये है इसका उत्तर। अमेरिका कांग्रेस के निम्न सदन से संबंधित सत्य कथन, क्योंकि quick रीजन इसके हर एक क्वेश्चन को मैं आपको खोल के नहीं समझा सकता, इसका उत्तर यही क्यों आ रहा है, क्योंकि quick रीजन है, मैं क्वेश्चन भी जल्दी जल्दी बता रहा हूं। देखिए, अमेरिका कांग्रेस के निम्न सदन यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सामने सत्य कथन देखने, इसके सभी सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं, बिल्कुल ठीक है। इसका गठन जनसंख्या के आधार पर होता है, ये भी ठीक है, जिस राज्य की जनसंख्या ज्यादा है वहां प्रतिनिधि सभा के सदस्य भी ज्यादा आते हैं। इसके सदस्यों का कार्यकाल पांच वर्ष होता है, ये तो नहीं होता क्योंकि इसके सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष है, तो एक और दो ही सही है, सही मिलान नहीं है। फादर व बेबी ऑफ the house ये ब्रिटेन की संसद में चलते हैं। पिजन होलिंग अमेरिका के कांग्रेस में चलता है। पिजन होलिंग है कि समितियों के द्वारा किसी विधेयक का अंत कर देना। गुबरनटोरियल नियुक्तियां ये सीनेटर की की जाती है अमेरिका के अंदर, ये तो फ्रांस के स्विट्जरलैंड के संसद में नहीं है। निर्वाचित पद संसदीय, ये ठीक है कि बहु फ्रांस के अंदर जो संसदीय सदस्य हैं वो बहुत सारे और पदों के ऊपर बैठे रहते हैं, तो इसका संबंध तो यूएसए से है, यूएसए की सीनेट से है।
फ्रांसीसी निम्न सदन के संदर्भ में सत्य कथन है। इसका यानी वहाँ के जो नेशनल असेंबली है, चुनाव तो एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र है और बिल्कुल द्वितीय मतपत्र योजना है। ये अगर दोबारा वोट पड़ेंगे, नहीं आए तो वोट तो। चुनाव है तो आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एक संक्रमणीय मत पद्धति का प्रयोग होता है, नहीं होता। ये तो अभी करके हटे ना, ये तो एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र और द्वितीय मतपत्र योजना ये अलग होती है, इसको मेजोरिटी सिस्टम बोलते हैं। इसमें 18 वर्ष की आयु के प्रत्येक व्यक्ति को मताधिकार प्राप्त है, ये भी ठीक है। तो एक सही है और तीन सही है। फ्रांस के संदर्भ में संसद की कांग्रेस का तात्पर्य क्या है? दोनों सदनों का राष्ट्रपति अभिभाषण सुनने के लिए एक साथ समवेत होना संसद की कांग्रेस कहलाता है। तो ये हमने एक टॉपिक पूरा कर लिया, विधायिका। अब मैं कार्यपालिका की चर्चा करूँ, उससे पहले आपको मुझे पांच, दो तीन मिनट का विराम दीजिए, तीन चार मिनट का। आप भी पानी वानी पी के तैयार हो जाइए, फिर हम कार्यपालिका करेंगे। तब तक मैं इसकी स्लाइड स्लाइड लगा लेता हूँ और तैयारी कर लेता हूँ। Thank you, आप लगातार मुझसे मेरे साथ बने रहे और विधायिका के ऊपर हमने चर्चा की। विधायिका चाहे वो यूएस की थी, ब्रिटेन, फ्रांस और स्विट्जरलैंड की चर्चा की। देखिए एक क्वेश्चन पक्का आएगा, आप ध्यान से देखिए, बहुत डीप क्वेश्चन नहीं पूछे जाते इन क्वेश्चंस में से। हमने बड़ा बड़ा कर लिया है, आप इसको दोहरा लीजिए एक बार। दो तीन मिनट की बजाय एक दो मिनट ज्यादा लग गई। अब जो चर्चा करेंगे वो कार्यपालिका के ऊपर करेंगे और कार्यपालिका में हम जो चर्चा करने वाले हैं वो करेंगे ब्रिटिश राजा और ब्रिटेन का प्रधानमंत्री, अमेरिका का राष्ट्रपति और फ्रांस का राष्ट्रपति। तो हम ये वाले करने वाले हैं कार्यपालिका के तहत। तो एक एक करके आगे बढ़ते हैं। कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव, सरकार का वो द्वितीय अंग या सरकार का वो अंग जो बने हुए कानूनों को इंप्लीमेंट करता है, एग्जीक्यूट करता है, लागू करता है, उसको हम कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। ब्रिटिश कार्यपालिका में हम दो पदों की चर्चा करेंगे, राजा व प्रधानमंत्री की। पहले हम देखेंगे कि ये दो चीज क्या है, ये दो कौन से पदाधिकारी है, किंग एंड क्राउन, राजा और राजमुकुट। राजा जो एक व्यक्ति है, राजमुकुट जो उसके सिर पे पहनने का मुकुट है। देखिए पहले ये दोनों चीजें एक ही थी। जब कोई व्यक्ति राजमुकुट पहन लेता था तो वो राजा बन जाता था और उसी की संप्रभुता थी, वही नियम बनाता था, लागू करता था, सब कुछ वही करता था।
लेकिन बाद में व्यवस्थाएँ बदल गई, किंग और क्राउन में भेद हो गया। यानी अब राजा है, वो राजमुकुट पहनते शक्तिशाली नहीं हो जाता, बल्कि शक्तियाँ कहीं और ट्रांसफ़र हो गई है। तो राजा और क्राउन में भेद क्या है, पहले तो ये देखते हैं। राजा एक व्यक्ति है, जबकि राजमुकुट संपूर्ण कार्यपालिका का प्रतीक है, जिसमें मंत्री, प्रधानमंत्री और यहाँ तक कि जो स्थायी कार्यपालिका नौकरशाही है, वो भी इसके तहत आ जाती है। तो ये सब मिलके क्राउन का निर्माण करते हैं। राजमुकुट सर्वोच्च कार्यपालिका तथा शासन में नीति निर्धारण की संस्था है, ये कहना है ओक का। यानी सिर्फ़ एक व्यक्ति नहीं, बल्कि सर्वोच्च कार्यपालिका और संपूर्ण कार्यपालिका इसके तहत आ जाती है। सिडनी लो ये कहते हैं, देखिए चीज़ों का ध्यान रखना, एक सुविधाजनक या काम चलाऊ उपकल्पना, एक हाइपोथेसिस का निर्माण किया है, ये सारे इसके तहत आते हैं। तो ब्रिटिश राजमुकुट को किसने सुविधाजनक या काम चलाऊ उपकल्पना कहा है कि ये ना ऐसा, क्योंकि वहाँ का संविधान लिखित नहीं है, इसलिए हम ये नहीं कह सकते राजमुकुट में क्या आता है। तो जैसे ओग ने कहा कि ये सारे आते हैं, ओग ये भी कहते हैं कि इसके तहत ब्रिटिश संसद भी आ जाती है। सिडनी लो कह रहे हैं कि एक सुविधाजनक काम चलाऊ हाइपोथेसिस है ये। ओग ये कहते हैं कि जो ब्रिटिश शासन है वो राजमुकुटधारी गणतंत्र है, ये आप ज़रूर याद रखें, दो तीन एक, एक जो वाक्य है ये। किसने कहा कि ब्रिटिश शासन है वो हम कहते भले ही हो कि ये राजतंत्रात्मक है, लेकिन वहाँ जो राजमुकुटधारी गणतंत्र है, क्राउन रिपब्लिक है, कि यहाँ के राजा ने राजमुकुट धारण कर रखा है लेकिन ये गणतंत्रात्मक टाइप का है। तो यहाँ क्योंकि यहाँ का राजमुकुट का तात्पर्य अकेला राजा नहीं है, वो प्रधानमंत्री और मंत्री भी हैं जो जनता के द्वारा निर्वाचित होते हैं, उन्हीं की वास्तव में चलती है। इसलिए ओग ने ब्रिटिश शासन को राजमुकुटधारी गणतंत्र या क्राउन रिपब्लिक कहा है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मुंद्रो क्या करें। मुंद्रो कह रहे हैं कि क्राउन यानी राजमुकुट एक कृत्रिम न्यायिक व्यक्ति है जो न तो कभी शरीर धारण करता है न कभी मरता है। देखिए राजा भले ही मर जाता है, ब्रिटेन में ये कहा जाता है कि हमारा राजा मर गया है, हमारा राजा लॉन्ग लिव, दीर्घायु हो। इसका तात्पर्य है एक व्यक्ति के रूप में तो राजा मर सकता है, लेकिन संस्था के रूप में राजमुकुट और राजा हमेशा ज़िंदा रहते हैं, यानी राजमुकुट ज़िंदा रहता है हमेशा। तो ये है कि जैसी अभी एलिजाबेथ द्वितीय तो चली गई है, लेकिन प्रधानमंत्री और संस्था तो काम कर ही रही थी ये सारी, इसलिए राजमुकुट काम करता रहता है। फाइनर ये कहते हैं कि क्राउन एक आभूषणात्मक टोपी है। अंतर क्या है? राजा अस्थायी है, ये आता जाता रहता है, यानी मृत्यु होती रहती है। राजमुकुट एक स्थायी संस्था है। राजा शक्तिहीन है, राजमुकुट के पास वास्तविक शक्तिशाली है। राजा पैतृक होता है, जबकि जो राजमुकुट यानी जो क्राउन है वो निर्वाचित होता है।
सम्राट राज करता है, शासन नहीं करता। यानी ब्रिटिश जो किंग है वो हेड ऑफ द स्टेट है, हेड ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है। फाइनर कहते हैं कि ये एक जो राजा है वहां का, सम्राट है वहां का, किंग है वहां का, वो विशाल गगनचुंबी वैभवपूर्ण अट्टालिका है जिसके अंतर्गत एक बहुत बड़ा जीरो बैठा हुआ है, जिसके पास जीरो का कोई पावर नहीं है जिसके पास। सम्राट को स्वर्णिम शून्य कहा जाता है। ये भारतीय राष्ट्रपति के लिए भी शब्द प्रयुक्त होता है, क्योंकि संसदीय व्यवस्था में जो हेड ऑफ द स्टेट होता है वो सिर्फ नाम मात्र का होता है, उसको सिर्फ रबर की मोहर भी कहा जाता है। सम्राट तो अत्यंत कमजोर होता है। बैजहोट कहते हैं फिर भी कि फिर भी वो तीन महत्वपूर्ण कार्य करता है। परामर्श और पूछे जाने का अधिकार, यानी वो परामर्श देता है कि अच्छी शासन व्यवस्था कैसे संचालित, उसकी बात सुनी जाती है। ये प्रोत्साहित करता है मंत्रियों को अच्छे काम करने के लिए और चेतावनी देता है गलत काम करने के ऊपर। और ये भी कहा जाता है कि जैसे मैंने ये कहा कि ब्रिटेन में ये कहा जाता है कि हमारा राजा मर चुका है, हमारा राजा दीर्घायु हो। वैसे ये भी कहा जाता है कि ब्रिटेन है ये कोई त्रुटि नहीं करता, ब्रिटेन का राजा, कि डॉन कभी रोंग नहीं होता। वैसे ये भी कहा जाता है कि किंग है वो कभी गलती नहीं करता, कभी रोंग नहीं होता। क्यों नहीं होता सम्राट? क्योंकि कोई काम ही नहीं करता। जो भी उत्तरदायित्व है किसी भी कार्य का सही और गलत होने का, वो मंत्रियों के ऊपर है। राजा का काम तो सिर्फ हस्ताक्षर करना है, उत्तरदायित्व है वो मंत्रियों का है। तो किसी भी गलत कार्य के लिए मंत्री उत्तरदायी है और मंत्री अपने उत्तरदायित्व से ये कह के पीछा नहीं छुटवा सकते कि उसमें साइन तो राजा ने किए थे, अंतिम साइन तो वो उत्तरदायी नहीं। राजा किसी भी काम के लिए उत्तरदायी नहीं है, वो कोई त्रुटि नहीं करता। यही कारण है कि कोई भी कार्य है उसके लिए लांछन नहीं लगाया जाता वहां राजा के ऊपर। राजा वहां कानूनों से भी ऊपर है, किसी भी कानून के तहत राजा को दंडित वहां नहीं किया जा सकता क्योंकि वो गलती नहीं करता, ये कहा जाता है वहां। अब आगे ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्रॉसमैन तो ये कहते हैं कि जैसे युद्ध वुद्ध हुए हैं उसके बाद प्रधानमंत्री सरकार बन गई है, यानी कि वहां प्रधानमंत्री उसके चारों ओर सारी शक्तियां केंद्रित हो गई है। प्रधानमंत्री पद की अनौपचारिकता, देखिए ब्रिटेन में जो प्रधानमंत्री का पद है वो परंपराओं की देन है, कहीं भी ये लिखित में नहीं है कि प्रधानमंत्री ऐसे बना ऐसे बना, ये परंपराओं से आया। हुआ क्या था, वहां एक राजा थे और ये 18वीं सदी की बात है, जॉर्ज प्रथम थे। उन वो जर्मनी से आए थे, यानी कि उत्तराधिकार में आए होंगे। उनको जर्मन भाषा तो आती थी लेकिन इनको अंग्रेजी भाषा नहीं आती थी। दूसरा, उनकी ब्रिटिश राजकाज में कोई रुचि भी नहीं थी। तो उन्होंने क्या कहा, एक मिस्टर सर रॉबर्ट वॉलपोल थे जो उनकी परामर्शकारी थे, और संसद जो मंत्री थे उनमें सबसे सीनियर थे। उनको ये कहा गया कि आप जो मिनिस्टर हैं, आप इनमें से सबसे प्राइम है, सबसे उच्च हैं, तो आप अध्यक्षता करें, मैं अध्यक्षता नहीं करूँगा मंत्री परिषद की बैठकों की, क्योंकि मुझे इंग्लिश समझ में नहीं आती। तो ऐसे करके, और वहाँ एक राजा को जब इंग्लिश नहीं आती थी तो उन्होंने अध्यक्षता करना छोड़ दिया मंत्री परिषद की। तो मंत्री परिषद की अध्यक्षता वहाँ का सीनियर मंत्री करने लगा, जिसका नाम प्रधानमंत्री रखा गया। और ऐसे ब्रिटेन के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे, ये क्वेश्चन पूछा जाता है वो कौन थे? ये सर रॉबर्ट वॉलपोल थे, जो व्हिग पार्टी के थे। क्योंकि जो सोलह सौ अट्ठासी की क्रांति हुई थी इसमें विग जीत गए थे और टोरी हार गए थे, जो राजतंत्र समर्थक थे। तो विग पार्टी के थे सर रॉबर्ट वॉलपोल, ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री अठारह सत्रह सौ इक्कीस में बने थे। फिर इसका जो प्रथम स्थायी रूप से उल्लेख किया गया कि कौन है ये, तो अठारह सौ अठहत्तर में एक बर्लिन की संधि हो रही थी और जो बेंजामिन डिजराइली, जो अत्यंत महत्वपूर्ण प्रधानमंत्री रह चुके हैं ब्रिटेन के, ये वहाँ गए तो इनसे पूछा गया कि आप किस बिहाफ में आए हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं ब्रिटेन का प्रधानमंत्री हूं। तो वहाँ चूँकि सारे राजा आए थे इस, इस मुद्दे के ऊपर, उन्होंने कहा कि ये कौन सा पदनाम है। तब उनको समझाने के लिए उन्होंने कहा कि मैं राजकीय कोष का प्रथम लॉर्ड हूं। तब से ये वहाँ का पदनाम है पूरा, जिसे हम ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कहते हैं, उसका पदनाम ये है, ये आप जरूर याद रखें। उसे कहा जाता है राजकीय कोष का प्रथम लॉर्ड वह इंग्लैंड का प्रधानमंत्री, first lord of his majesty treasury and PM of England. ये आप पदनाम अच्छी तरह से याद रखें, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पूरा पदनाम ये है, राजकीय कोष का प्रथम लॉर्ड वह इंग्लैंड का प्रधानमंत्री। नियुक्ति राजा द्वारा की जाती है, लेकिन राजा अपनी इच्छा से नहीं करता, बल्कि वही व्यक्ति प्रधानमंत्री बनता है जो बहुमत दल का नेता हो कॉमन सभा में, वही बनता है। पीएम कॉमन सदा सभा का सदस्य ही बन सकता है, यानी वहाँ लॉर्ड सभा का सदस्य है वो प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। वहाँ कॉमन सदस्य सभा का सदस्य ही, हाउस ऑफ कॉमन्स का सदस्य ही प्रधानमंत्री बनेगा। ये वहाँ परंपरा है, क्योंकि वहाँ अधिकांश जो है परिपाटियाँ हैं वो परंपराओं पर आधारित है। अधिकांश जो कानून पद और पद अधिकारी कैसे बने वो परंपराओं से बने, तो वो कॉमन सभा का सदस्य ही होगा। उसके शक्तियों का जो आधार है वो लिखित नहीं है और कानूनी नहीं है, बल्कि वो परंपराओं के ऊपर आधारित है। उसको जो भी शक्तियाँ हैं, चाहे वो मंत्रिमंडल की अध्यक्षता कर रहा है, मंत्री मंडल की नियुक्ति कर रहा है, उनको हटा रहा है, या लोकसभा को भंग करने के लिए कह रहा है, ये सारी की सारी चीजें परंपराओं के ऊपर आधारित है।
ग्लेडस्टोन कहते हैं कि इतना बड़ा पद है फिर भी उसकी शक्तियां लिखित नहीं है, बल्कि अनौपचारिक और परंपराओं पर आधारित है। इसलिए ग्लैडस्टोन ने यह कहा कि इतने बड़े पदार्थ की इतनी छोटी काया इतने बड़े संसार में कहीं भी देखने को नहीं मिलती। इतना बड़ा पद है, इतना शक्तिशाली पद है, फिर भी एक शब्द उसके लिए वहां नहीं लिखा हुआ है कि कौन सी शक्तियां इसकी है और कौन सी नहीं है। ये ग्लैडस्टोन ने ब्रिटिश प्रधानमंत्री के लिए कहा है कि इतने बड़े पद की इतनी सूक्ष्म काया। लोस्की लोस्की कहते हैं कि प्रधानमंत्री, ब्रिटिश प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल का केंद्र बिंदु है, उसके जीवन और मरण का निर्णय है ये प्रधानमंत्री ही करता है मंत्रिमंडल कब बनेगा, क्योंकि यहाँ सारे मंत्री एक साथ तैरते हैं, एक साथ डूबते हैं। प्रधानमंत्री अगर इस्तीफा दे दे तो समस्त मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद अपने आप ही भंग हो जाती है। लॉर्ड मोर्ले बोला, लॉर्ड मोर्ले कि ये सिर्फ समकक्षों में प्रथम है और कुछ भी नहीं है, यानी मंत्रियों में प्रधान है, इससे ज्यादा इसकी कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन विलियम हारकोर्ट ने कहा नहीं, ऐसा नहीं है, ये नक्षत्रों के बीच चंद्रमा है। और आइवर जेनिंग्स ने कहा कि नहीं, ये वो सूर्य है जिसके चारों ओर विभिन्न उपग्रह चक्कर लगाते हैं। तो आइवर जेनिंग्स ने इसको और भी महत्वपूर्ण बना दिया है। तो किसने इसको सूर्य कहा, किसने इसको चंद्रमा कहा, किसने सिर्फ समकक्षों में प्रथम कहा, ये आप चीजों का ध्यान रखें। कई बार ये ब्रिटिश प्रधानमंत्री के लिए ये चीजें पूछ ली जाती है। अमेरिकन राष्ट्रपति मुनरो का ये है कि लोकतंत्र में अब तक मैंने ऐसा कोई व्यक्ति नहीं देखा जिसने इतनी सारी शक्तियों का प्रयोग किया जितना अमेरिका का राष्ट्रपति करता है। मुनरो एक ब्रिटिश विद्वान है जिन्होंने ये लिखा है। योग्यता क्या है वहां के अमेरिकन राष्ट्रपति की? उसकी आयु हो 35 साल, ये भारत में भी है। अमेरिका का जन्मजात नागरिक हो, भारत में नागरिक होना आवश्यक है, जन्मजात आवश्यकता नहीं, वहां जन्मजात नागरिक होना चाहिए वहां का, और लगातार 14 वर्ष से वहां रह रहा। ये तीन बड़ी शर्तें हैं वहां राष्ट्रपति पद के लिए। कार्यकाल है 4 वर्ष। पुनर्निर्वाचित पर कोई प्रतिबंध नहीं हो सकता है, लेकिन 22वां संविधान संशोधन हुआ था 1951 में, उसके बाद यह प्रावधान कर दिया गया है कि वो अधिकतम 2 बार ही बन सकता है और अधिकतम 10 वर्ष के लिए बन सकता है, क्योंकि कोई उपराष्ट्रपति है वो भी कुछ समय के लिए राष्ट्रपति भी रह सकता है, तो अधिकतम 10 वर्ष के लिए बन सकता है, इससे ज्यादा नहीं बन सकता वो। तो अधिकतम 2 बार वह 10 वर्ष तक के लिए। हाँ, ये है कि उसका एक मुद्दा ये भी है कि अगर युद्ध काल में हो, संकट आया हो देश पे, और कांग्रेस अगर आग्रह करे तो वो तीसरी बार भी राष्ट्रपति बन सकता है, वरना उसका 2 बार टेन्योर निर्धारित कर दिया गया है और अधिकतम 10 साल है। 2 बार में 8 साल होते हैं, 2 साल कोई और परिस्थितियां हो सकती है कि उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बन जाए, तो ऐसे में उसका 10 वर्ष है अधिकतम जो कार्यकाल है। वैसे इसका एक टर्म का कार्यकाल है वो 4 वर्ष है।
तो आप उसको अधिकतम दस वर्ष करें, चार को दो से गुणा करके आठ नहीं करें आप इसको। निर्वाचन, पाँच चरणों का निर्वाचन होता है, अपन अपने हिसाब से बांटा है। सबसे पहले कोई भी जो राजनीतिक दल है, विशेष करके वहाँ दो दल हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स, ये अपने अपने उम्मीदवार का चयन करते हैं और चयन कॉक्स और प्राइमरी के द्वारा किया जाता है। कॉक्स और प्राइमरी वहाँ के दलीय संगठन के कुछ स्वरूप हैं। कॉक्स में कुछ मुखिया होते हैं, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण व्यक्ति मिलकर कॉक्स बनाते हैं। प्राइमरी जो छोटे लेवल के जो दलीय कार्यकर्ता होते हैं उनसे मिलकर बनती है। फिर उम्मीदवारों का जैसे चयन हो जाता है, दोनों दल अपने अपने सदस्यों का, उम्मीदवारों का निर्धारण कर देते हैं। जैसे इस बार डेमोक्रेट्स ने जो बिडेन को निर्धारित कर दिया और जो रिपब्लिकन थे उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को निर्धारित कर दिया। फिर चुनाव अभियान चलेगा जो अत्यंत महँगा होता है वहां। फिर चुनाव अभियान पूरा हो जाएगा तो एक दिन फिर यहाँ मतलब क्रम से निर्वाचक मंडल का ये जो डेलीगेटेड है, इन डेलीगेशन है, इनका फिर वो होता है, निर्वाचक मंडल का चुनाव होता है। क्यों यही निर्वाचक मंडल है, ये ही फिर आगे चुनाव करते हैं राष्ट्रपति का। तो इस निर्वाचक मंडल के 538 सदस्य हैं, 535 तो में तो संख्या की बल करें तो इसे 538 सदस्य हैं। 535 तो वही है जो संसद के सदस्यों की संख्या के बराबर है, संख्या नहीं है, ये संसद के सदस्य नहीं होते बल्कि अलग ही होते हैं। ये जो राष्ट्रपति का कॉलेजियम है इसका संसद सदस्यों से संबंध नहीं है, यहाँ तक कि कोई संसद का सदस्य है वो तो कॉलेजियम का सदस्य बन भी नहीं सकता। इन निर्वाचक मंडल का काम होता है सिर्फ दो ही काम, राष्ट्रपति को चुनना और उपराष्ट्रपति को चुनना। ये टोटल 538 होते हैं, तीन वाशिंगटन डीसी से आते हैं, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया बोलते हैं डीसी को। ये पॉपुलर वोट से चुने जाते हैं, जनता वोट डालती है और निर्वाचक मंडल चुनती है, यानी कॉलेजियम चुनती है, और वो कॉलेजियम फिर आगे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को चुनता है। इनका जो चुनाव होता है वो सूची प्रणाली से होता है, यानी सूची प्रणाली में एक और पद्धति चलती है जिसको स्लेट पद्धति बोलते हैं। स्लेट पद्धति का तात्पर्य यह है कि किसी भी राज्य से जिस दल को ज्यादा वोट आएँगे, जैसे एक को इक्यावन परसेंट वोट है, एक को उनचास परसेंट वोट है, तो उस राज्य की समस्त सीटें उसी दल को मिल जाएगी जिसको एक ही वोट ज्यादा आया है। अनुपातिक रूप से नहीं मिलती सीटें, इसको स्लेट पद्धति कहा जाता है। ये सूची प्रणाली कि हरेक राज्य में हरेक दल अपनी एक निर्वाचक मंडल की सूची दे देता है, तो जो भी वोटर जाता है वो सूची को वोट देता है, वहाँ निर्वाचक मंडल के सदस्य को वोट नहीं देता। कांग्रेस का सदस्य चुनाव नहीं लड़ सकता निर्वाचक मंडल के सदस्य का। निर्वाच चौथा चरण यह है कि उसके बाद निर्वाचक मंडल के द्वारा यानी कॉलेजियम के जो आगे हैं लोग चुन के, वो अपने अपने उम्मीदवार को वोट डालते हैं। ये शपथ लेते हैं, हालाँकि शुरुआत में जब खड़े होते हैं कि हमने जिस पार्टी ने खड़ा किया है हम उसी पार्टी के राष्ट्रपति उम्मीदवार को वोट देंगे।
लेकिन कई बार ये ऐसा नहीं करते। गणना, हालाँकि संविधान में लिखा नहीं है कि आप जिस पार्टी से जीते हैं उसी के उम्मीदवार को वोट दो, लेकिन ये परंपरा है वहाँ। फिर फिर आती है गणना। जो राष्ट्रपति के और उपराष्ट्रपति के चुनाव के बाद जो गणना की जाती है मतों की, वो सीनेट के अध्यक्ष की अध्यक्षता में कांग्रेस के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बैठती है। तो दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बैठती है, अध्यक्षता वो सीनेट का सभापति करता है, यानी उपराष्ट्रपति करता है, या जो भी है उपराष्ट्रपति करता है, और फिर वही डिक्लेयर करता है कौन जीता कौन हारा। अगर स्पष्ट बहुमत नहीं मिले, क्योंकि जीतता वही है, जीतने के लिए 50% प्लस एक, यानी कॉलेजियम के वोटों का स्पष्ट बहुमत आना जरूरी है। स्पष्ट बहुमत अगर नहीं आया किसी को और दोनों को बराबर वोट आ गए ये मान लेते हैं, तो क्या होगा? तो प्रतिनिधि सभा प्रथम तीन उम्मीदवारों में से एक का राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव करेगी। तो ये काम प्रतिनिधि सभा करती है वोट बराबर आने के ऊपर। उसके बाद वो शपथ लेता है 20 जनवरी को, और सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है, वहां के सुप्रीम कोर्ट के जो सीजे हैं, चीफ जस्टिस हैं, वो उसको ओथ दिलाते हैं। महाभियोग, इंपीचमेंट, महाभियोग के द्वारा राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जाता है। भारत के राष्ट्रपति को तो जो हटाया जाता है उसकी बजाय यहाँ आधार ज्यादा है, देशद्रोह है, भ्रष्टाचार है, घोर अपराध है, साबित है कदाचार है, इनके आधार के ऊपर हटाया जाता है। शुरुआत भारत में तो कहीं से भी हो सकती है, यहाँ प्रतिनिधि सभा द्वारा की जाती है शुरुआत। प्रतिनिधि सभा में इस संदर्भ में प्रस्ताव लाया जाता है, फिर वो उसकी जांच करवाती है और फिर साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करती है। देखिए, साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करती है, फिर वो प्रस्ताव को सीनेट को भेज देती है। सीनेट आरोपों की जांच करती है दोबारा कि क्या आरोप लगाए गए हैं, तो वो आरोपों की जांच करने के लिए फिर एक न्यायालय के रूप में बैठती है। और जिस दिन ये आरोपों की जांच के लिए सीनेट बैठती है उस दिन उसकी अध्यक्षता, देखिए बड़ी मजेदार बात है कि वहां का सभापति नहीं करता उपराष्ट्रपति, बल्कि जिस दिन महाभियोग के लिए सीनेट बैठती है जांच करने के लिए और पारित करने के लिए, उस दिन सीनेट की अध्यक्षता सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करता है। और फिर सीनेट अगर दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे तो राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाता है। तो ये है महाभियोग प्रक्रिया। तो कई आप महाभियोग की प्रक्रिया को ध्यान रखें, प्रतिनिधि सभा में आती है, वो सिर्फ साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करते हैं, फिर सीनेट में जाती है, सीनेट जांच जिस दिन करते हैं उस दिन अध्यक्षता सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश करते हैं और दो तिहाई बहुमत से अगर वो प्रस्ताव पारित कर दे तो महाभियोग पारित हो जाता है। व्यवहार में महाभियोग अभी तक एक बार भी पारित नहीं हुआ है। एंड्रयू जॉनसन के खिलाफ आया था प्रस्ताव 1869 में, जब उन्होंने अब्राहम लिंकन ने जिन व्यक्तियों को अपराधी मान के जेल में डाला था गृह युद्ध के दौरान, जो दास प्रथा के समर्थक थे, उनको आम माफी दे दी थी। तो एंड्रयू जॉनसन के खिलाफ एक वोट से सीनेट में प्रस्ताव गिर गया था, तो नहीं लगा महाभियोग। रिचर्ड निक्सन जो वाटरगेट कांड में फंसे थे, ये अपने विरोधी दल डेमोक्रेट्स की जासूसी करवाई थी चुनाव में, तो रिचर्ड निक्सन के खिलाफ भी महाभियोग आया, लेकिन उससे पहले ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया, तो ये भी पारित नहीं हो पाया। बिल क्लिंटन उन्नीस सौ अठानवे में कोई मोनिका लेविंस्की के साथ इनके कुछ संबंध थे एक दूसरी औरत के, उस चक्कर में इनके खिलाफ आया था, लेकिन ये उन्होंने माफी मांग ली, मुद्दा समाप्त हो गया। डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ, इस महान व्यक्ति के खिलाफ दो बार आया हुआ है, इस ग्रेट मैन के खिलाफ। <laughs> एक बार आया 2019 में, जब उन्होंने यूक्रेन पे ये दबाव डाला, जब राष्ट्रपति थे, कि जो बिडेन जो आजकल राष्ट्रपति हैं, कि इनकी जो बेटे की संपत्ति वंपत्ति है उसकी आप उसमें कुछ आरोप निर्धारित करो। दूसरा 2021 में जब कैपिटल हॉल यानी कांग्रेस के भवन के ऊपर शोर मचा दिया था, तोड़फोड़ कर दी थी और कब्जा करने की कोशिश की थी कैपिटल हॉल के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप के अनुयायियों ने, तब इनके खिलाफ महाभियोग आया, लेकिन दोनों बार ही पारित नहीं हो पाया। तो इनके खिलाफ आया लेकिन पारित नहीं हुआ, क्योंकि प्रोसेस टफ है थोड़ी। राष्ट्रपति के उत्तराधिकारी की, अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए अमेरिका में तो कौन बैठता है? तो देखिए उपराष्ट्रपति बैठता है। अगर उनका भी पद रिक्त है उपराष्ट्रपति का, तो स्पीकर प्रतिनिधि सभा, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का स्पीकर बैठता है। अगर ये भी नहीं है तो प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर, सीनेट का जो एस स्थायी सामयिक अध्यक्ष है वो बैठता है। अगर वो भी नहीं है तो विदेश सचिव बैठता है। अगर वो नहीं है तो वित्त सचिव बैठता है। और अगर वो भी नहीं है तो अटॉर्नी जनरल। देखिए यहाँ विदेश मंत्री को स्टेट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बोला जाता है, वित्त सचिव को फाइनेंस सेक्रेटरी बोला जाता है, अटॉर्नी जनरल वहां के विधि मंत्री को बोला जाता है। तो ये ऐसे करके एक के बाद एक बात है। अगर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ये तभी बैठेगा जब ये तीन पदाधिकारी नहीं होंगे। तो ये चलता है सिस्टम। अमेरिका के प्रथम व एकमात्र मनोनीत राष्ट्रपति है जेराल्ड फोर्ड। ये प्रतिनिधि सभा में नेता अल्पमत है। फिर ये उपराष्ट्रपति का पद रिक्त हुआ वहां उन्नीस सौ चौहत्तर में वाटरगेट कांड से, तब ये उपराष्ट्रपति बन गए। बाद में राष्ट्रपति निक्सन ने इस्तीफा दिया तो ये राष्ट्रपति बन गए, बिना चुनाव लड़े ये बन गए थे। तो अमेरिका के प्रथम व एकमात्र मनोनीत राष्ट्रपति है जेराल्ड फोर्ड, भाग्यशाली व्यक्ति।
हावर्ड टाफ्ट ऐसे राष्ट्रपति हैं जो पहले राष्ट्रपति रहे और फिर सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रहे। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट 1932 से लेके और 1945 तक, अप्रैल 45 तक ये राष्ट्रपति रहे हैं, यानी लगभग ये 14 साल तक, हालाँकि 16 साल था लेकिन ये दूसरे कार्यकाल में साल भर बाद इनकी डेथ हो गई थी, तो ये चार बार राष्ट्रपति चुनाव जीते हैं Franklin D Roosevelt. Second world war के समय यही थे। ये सर्वाधिक कार्यकाल तक अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। लोस्की ये कह रहे हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रपति वो ब्रिटिश सम्राट से कम है, क्योंकि वो अनुवांशिक होता है, ये चार साल का होता है, या थोड़ा सा अधिक है क्योंकि उसके पास शक्तियाँ नहीं है, इसके पास अमेरिकन राष्ट्र के पास शक्तियाँ हैं। वह एक प्रधानमंत्री से कम है, कम इस रूप में है कि प्रधानमंत्री संसद में कुछ भी करवा सकता है अपने बहुमत के बल के ऊपर, वो नहीं करवा सकता। अधिक ऐसे है कि राष्ट्रपति स्थायी है, उसको हटाना मुश्किल है। अमेरिकन राष्ट्रपति हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी होता है और हेड ऑफ द स्टेट भी होता है, क्योंकि वहां प्रधानमंत्री नहीं होता। मंत्रियों की नियुक्तियाँ राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, लेकिन सीनेट का अनुमोदन चाहिए और वहां का जो मंत्रिपरिषद है वो संविधान में दर्ज नहीं है, परंपराओं पर आधारित है। मंत्रिपरिषद को वहां मस्तिष्कों का न्यास कहते हैं, यानी राष्ट्रपति चुन चुन के और योग्य व्यक्तियों को ही मंत्री बनाता है, क्योंकि अपनी इच्छा से बनाता है। यहाँ किचन कैबिनेट बोलते हैं इसको, यानी राष्ट्रपति चाहे तो कुछ ही मंत्रियों से सलाह मशवरा करता है। ये इतने कमजोर होते हैं कि इनको महल रक्षक कहा जाता है, क्योंकि राष्ट्रपति की इच्छा के ऊपर होते हैं मंत्री का गठन और हटाना उसको। यहाँ उपराष्ट्रपति भी होता है। उपराष्ट्रपति वहाँ सिर्फ राजनीति निरंतरता का प्रतीक है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। हालाँकि ये वहाँ सीनेट का सभापति है, तो सीनेट का सभापति तो कोई भी कर सकता है, लेकिन निरंतरता के लिए कि बाई चांस राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो उसकी जगह उपराष्ट्रपति बैठ जाए। उपराष्ट्रपति के लिए बेंजामिन फ्रैंकलिन ने यह कहा है कि ये व्यर्थ का महिमावान व्यक्ति है, इसकी कोई विशेष उपयोगिता नहीं है। लोस्की कहते हैं कि ये वहाँ के राजनीतिक वातावरण का डूबता हुआ सितारा है। लोस्की इसको डूबा हुआ तारा बोलते हैं उपराष्ट्रपति को। यानी उपराष्ट्रपति के पद की कोई शक्तियाँ नहीं है। ये प्रतिनिधि सभा का, sorry house of sorry senate का पदेन सभापति होता है, बस यही है और कुछ नहीं है। विशिष्ट शब्दावली, आस्थाहीन डेलीगेट क्या होता है? वो डेलीगेट्स जो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य हैं, लेकिन अपनी पार्टी के उम्मीदवार को वोट नहीं देते, उसको आस्था एंड डेलीगेट कहते हैं। स्विंग स्टेट्स या पर्पल स्टेट कौन से होते हैं? अमेरिकन राष्ट्रपति के चुनाव में वो राज्य जो दोनों ही दलों में किसी की तरफ भी जा सकते हैं वो स्विंग स्टेट्स होते हैं। और प्रत्येक राष्ट्रपति उम्मीदवार का प्रयास ये रहता है कि वो स्विंग स्टेट्स को अपनी तरफ स्विंग कर लें ताकि जीतने के चांस है वो ज्यादा हो जाए। तो जिस राज्य में किसी राजनीतिक दल, रिपब्लिकन या डेमोक्रेट्स, इन के जो पदाधिकारी, इनके जो वोटर्स हैं वो निश्चित नहीं होते बल्कि स्विंग करते रहते हैं, वो स्विंग स्टेट्स होते हैं। बेलवेदर स्टेट, वो स्टेट जो आमतौर के ऊपर जीतने वाले उम्मीदवार को ही वोट देता है। वही कई बार चांस ऐसे बन जाते हैं कि जो जीत रहा है उसी को वोट देते हैं, ऐसे कई बार सरकमस्टेंसेस ऐसी हो जाती है, तो उसको बेलवेदर स्टेट बोलते हैं। ये है प्लेट पद्धति नहीं है बल्कि स्लेट पद्धति है। ये तो मैंने बताया था राष्ट्रपति के चुनाव की सूची प्रणाली के तहत आती है स्लेट पद्धति। काला घोड़ा, डार्क हॉर्स। काला घोड़ा का तात्पर्य ये है कि राष्ट्रपति का चुनाव हुआ और किसी भी सॉरी किसी भी उम्मीदवार को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला राष्ट्रपति उम्मीदवार में, या वोट बराबर आ गए दो व्यक्तियों के, तो फिर क्या करती है प्रतिनिधि सभा प्रथम तीन जो उम्मीदवार हैं उनमें से एक का निर्वाचन करती है। निर्वाचन होता कैसे है कि एक राज्य से प्रतिनिधि सभा के 20 मेंबर आते हैं, तो 20 के 20 वोट नहीं डालेंगे बल्कि वो बीसों मिलके और एक व्यक्ति का नाम निर्धारित कर देंगे कि हम बीसों की तरफ से ये हमारा प्रतिनिधि है, और वो प्रतिनिधि डेलीगेट है वो काला घोड़ा कहलाता है। किसी राज्य का नुमाइंदा जो वोट डालेगा राष्ट्रपति के लिए, जब प्रतिनिधि सभा मजबूरी में चुनाव करेगी राष्ट्रपति का, तब तो उसको डार्क हॉर्स या काला घोड़ा कहा जाता है। फ्रांस का राष्ट्रपति करेंगे। जब से पांचवां गणतंत्र आया है 1958 से, तब की हम चर्चा करेंगे, जिसको चार्ल्स द गोल का संविधान या पांचवां गणतंत्र फिफ्थ रिपब्लिक बोलते हैं, तब की हम चर्चा कर रहे हैं उन्नीस सौ अट्ठावन में। इसको टेलर मेड संविधान भी बोलते हैं क्योंकि काट पीट के बनाया गया है। इस संविधान में स्थायित्व भी है और इसमें उत्तरदायित्व भी है। यानी ये डुअर्जर कहते हैं कि अर्ध अध्यक्षीय राज्य है फ्रांस उन्नीस सौ अट्ठावन के बाद से, सेमी प्रेसिडेंशियल स्टेट है। अमेरिकन प्रेसिडेंशियल स्टेट है, ये सेमी प्रेसिडेंशियल है। फाइनर कहते हैं भाई ऐसा नहीं है, ये हाइपर प्रेसिडेंशियल स्टेट है, यहाँ तो सारी शक्तियां ही राष्ट्रपति के पास इकट्ठी हो गई है। तो ये दो शब्द याद रखें कि डुअर्जर हैं, ये सेमी प्रेसिडेंशियल स्टेट कह रहे हैं फ्रांस को उन्नीस सौ अट्ठावन के बाद वाला जो फ्रांस है, और फाइनर उसे हाइपर प्रेसिडेंशियल स्टेट कर रहे हैं।
योग्यताओं में कुछ नहीं लिखा हुआ, कोई भी 18 वर्ष का व्यक्ति वो राष्ट्रपति बन सकता है, बस वो फ्रांस का नागरिक हो और भूतपूर्व जो राजवंश रह चुके हैं उनका कोई उत्तराधिकारी वहां चुनाव नहीं लड़ सकता राष्ट्रपति का, और कोई योग्यता नहीं है वहां। निर्वाचन पॉपुलर वोट से होता है, जो लोकप्रिय मत है यानी सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के ऊपर होता है। लेकिन चुनाव की प्रणाली ये वाली है, सेकंड बेल्ट है, आप वो बनेगा जो मेजोरिटी ले लेगा वोट की 50% प्लस एक, यानी बहुमत होना चाहिए उसका, कुल वोटों का जो वैध मत है उनका बहुमत प्राप्त करेगा वही जीतेगा। आमतौर के पर वहां पांच सात आदमी जो खड़े होते हैं उम्मीदवार, वो नहीं ले पाते कई बार, किसी को 40% वोट मिले, किसी को 30% मिले, किसी को 20% मिले। ऐसे में क्या करें फिर, क्योंकि किसी को भी 50% वोट नहीं मिले, वोटों का बहुमत नहीं मिला, तो तो फिर वहां क्या करते हैं, जो टॉप दो उम्मीदवार हैं उनके मध्य दोबारा चुनाव होता है। सेकंड बेल्ट यानी जनता दोबारा वोट डालने आती है, सेकंड बेल्ट का प्रयोग करती है और इस बार एक व्यक्ति चुन लिया जाता है। इमानुअल मैक्रो भी इस बार मेरीन ली पेन, जो कि वहां की थोड़ी दक्षिणपंथी नेता है, ये दोबारा राष्ट्रपति बने इमानुअल मैक्रो, ये इससे जीते हैं और ये भी द्वितीय सेकंड बेल्ट से जीते हैं। कार्यकाल पांच वर्ष है, 2000 लगभग दो तक इसका कार्यकाल सात वर्ष था, फिर ये हटा दिया गया है, अब पांच वर्ष है। राष्ट्रपति वहां दो का टर्नर है, दो बार से ज्यादा वो पद पे नहीं रह सकता। तो इमानुअल मैक्रो दूसरी बार है। पदच्युति कैसे होती है, इसके लिए इंपीचमेंट लाया जाता है, महाभियोग होता है। दोनों सदनों में किसी भी सदन में आ सकता है, बस इतना है कि दोनों सदन अलग अलग कुल बहुमत से प्रस्ताव पारित करेंगे। जब दोनों सदन अपने कुल बहुमत से अलग अलग जब प्रस्ताव पारित कर देंगे तो मुद्दा उच्च न्यायालय के पास जाएगा। उच्च न्यायालय में दोनों सदनों के कुछ सदस्य होते हैं और उस उच्च न्यायालय की अध्यक्षता जो करता है वो नेशनल असेंबली, वहां का जो लोकप्रिय सदन है उसका स्पीकर करता है। उच्च न्यायालय की अध्यक्षता नेशनल असेंबली के स्पीकर द्वारा की जाती है। उसके बाद वो उच्च न्यायालय पहले जिस जिसमें सदस्य होते हैं वो दोनों सदनों के सदस्य होते हैं, अध्यक्षता वहां के नेशनल असेंबली उसका स्पीकर करेगा, वो जांच करता है और जांच में अगर दोषी पाया गया और दो तिहाई बहुमत से उच्च न्यायालय के सदस्यों ने प्रस्ताव पारित कर दिया तो फिर राष्ट्रपति को पदत्याग करना पड़ता है। ऐसा आज तक हुआ नहीं है हालांकि वहां। उत्तराधिकारी जो राष्ट्रपति का आकस्मिक रूप से पद रिक्त हो जाए तो सीनेट का अध्यक्ष उसका उत्तराधिकारी है, वो जब तक नवीन निर्वाचन नहीं हो जाता तब तक एक्टिंग प्रेसिडेंट रहता है, कार्यवाह रहता है, शेष कार्यकाल के लिए फुल फ्लैश नहीं बनता हो।
तो हमने देखा कि फ्रांस का राष्ट्रपति हटाया कैसे जाता है, ये हमने देखा। शक्तियाँ, वो कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है। देखिए बड़ी अजीब व्यवस्था है फ्रांस के अंदर। फ्रांस में प्रधानमंत्री भी पाया जाता है, लेकिन राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रधान है, जबकि भारत में और ब्रिटेन में जहाँ प्रधानमंत्री है वो है कार्यपालिका के वास्तविक प्रधान, लेकिन यहाँ राष्ट्रपति वास्तविक प्रधान है। प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। हालाँकि इसके लिए नेशनल असेंबली लोकप्रिय सदन में जिस दल को बहुमत होगा उसी दल के बनेंगे ये। या सबसे मजेदार बात यह कि मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नहीं करता बल्कि राष्ट्रपति करता है। देखिए संसद के निम्न सदन को भंग कर सकता है ये बगैर प्रधानमंत्री के परामर्श के पूछे, मतलब उसकी इच्छा है माने तो माने वरना नहीं माने। जब ये भंग करता है तो ये जरूर है कि वो प्रधानमंत्री से पूछता है और दोनों सदनों के उनके अध्यक्षों से पूछता है। ये संविधान की रक्षा करने का काम इसको सौंपा गया है। और संकट काल की घोषणा भी राष्ट्रपति कर सकता है वहाँ, उसके लिए प्रधानमंत्री और दोनों सदनों से और एक संवैधानिक परिषद है उससे पूछना पड़ता है उसको, वो आपातकाल की भी घोषणा कर सकता है। यहाँ एक प्रधानमंत्री तो होता है लेकिन वो अत्यंत कमजोर होता है। यहाँ के प्रधानमंत्री को हेड क्लर्क कहा जाता है और मंत्रियों को राष्ट्रपति के क्लर्क कहा जाता है, और प्रधानमंत्री वहाँ के राष्ट्रपति का हेड क्लर्क है। इतना ही है, प्रधानमंत्री है लेकिन वो अत्यंत कमजोर होता है, सारी शक्तियाँ वहाँ राष्ट्रपति के पास है। इसीलिए फाइनर ने इसको हाइपर प्रेसिडेंशियल स्टेट कहा था। अब हम क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं कार्यपालिका के। अमेरिकन राष्ट्रपति के निर्वाचन में अपनाई जाने वाली पद्धति के प्रमुख चरण का सही क्रम के अनुसार सत्य विकल्प क्या है? कि क्या होगा सबसे पहले अमेरिका के राष्ट्रपति में? सबसे पहले उम्मीदवारों का चयन होगा दल के द्वारा, फिर चुनाव अभियान होगा, फिर निर्वाचक मंडल का चुनाव होगा और फिर ये होगा। तो तीन दो एक चार ये वाला है। सबसे पहले ये, फिर ये, फिर ये और अंत में ये होगा। सत्य कथन है। फ्रांस में राष्ट्रपति संविधान व राज्य का संरक्षक है, बिल्कुल सही है। प्रधानमंत्री की स्थिति केवल राष्ट्रपति के अभिकर्ता यानी एजेंट के समान है, बिल्कुल सही है। संकट काल के समय न तो राष्ट्रीय सभा भंग होगी और न ही संसद की बैठक स्थगित होगी। ये तीनों ही बातें सही है, उपयुक्त सभी सही है।
एक ऐसी स्थिति जिसमें अमेरिकी राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए तो उस पद पर नियुक्ति के संबंध में प्रावधान होगा। उपराष्ट्रपति को चार वर्ष का कार्यकाल प्राप्त होगा, नहीं होगा, शेष होगा। नए चुनाव जिसमें निर्वाचन व्यक्ति को शेष कार्यकाल नियुक्ति मिलेगी, नहीं, नए चुनाव नहीं होंगे। उपराष्ट्रपति ही शेष कार्यकाल तक राष्ट्रपति होंगे। कांग्रेस का संयुक्त अधिवेशन नहीं, ऐसा नहीं है। उपराष्ट्रपति ही शेष कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति होंगे। फ्रांसीसी राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु प्रयुक्त मत पद्धति कौन सी है? अनुपातिक प्रतिनिधि एकल संख्या मत प्रणाली नहीं है। फ़र्स्ट पास्ट द पोस्ट भी नहीं है, ओपन बैलेट सिस्टम नहीं है। ये है द्वितीय सेकंड बैलेट सिस्टम, ये वाला है। अमेरिकन राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित शब्दावली नहीं है। देखिए, अस्थायी डेलीगेट है जो वोट नहीं देते अपने निर्धारित दलीय उम्मीदवार को, अस्थायी डेलीगेट। स्विंग स्टेट जहां निश्चित नहीं है वोटर्स की किस पार्टी के हैं। पिंग पोंग, कॉक्स प्राइमरी। पिंग पोंग तो संसदीय शब्दावली है, जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों के मध्य विवादित हो जाता है और यहां से वहां जाता है तो उसको पिंग पोंग बोलते हैं। तो ये नहीं है पिंग पोंग। ब्रिटिश सम्राट राज करता है, शासन नहीं करता, ठीक है, वो सरकार का अध्यक्ष नहीं है। जबकि ब्रिटिश प्रधानमंत्री शासन करता है, राजनीति करता है। अमेरिकी राष्ट्रपति राज भी करता है और शासन भी करता है। तो ये दोनों अलग अलग कथन है। एक ब्रिटिश सम्राट और प्रधानमंत्री को बता रहा है, दूसरा अमेरिका राष्ट्रपति को बता रहा है। दोनों सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है, सही मिलान नहीं है। व्यर्थ का महिमावान व्यक्ति, ये फ्रैंकलिन ने किसको कहा था? अमेरिकन उपराष्ट्रपति, ठीक है। एक प्रधानमंत्री लेकिन अत्यंत कमजोर, फ्रांस का प्रधानमंत्री। रबड़ की मोहर, ब्रिटेन का राजा। स्वर्णिम शून्य, अमेरिकन राष्ट्रपति नहीं। अमेरिकन राष्ट्रपति स्वर्णिम शून्य नहीं होता, बल्कि वो तो बहुत पावरफुल होता है। गोल्डन जीरो नहीं होता, वो पावरफुल होता है। ये स्वर्णिम शून्य और रबड़ की मोहर है, ये तो दोनों ही इसके लिए है, ब्रिटेन के राजा के लिए, या हम कह सकते हैं भारतीय राष्ट्रपति के लिए। ब्रिटेन में अब तक तीन महिला प्रधानमंत्री रही है, तीनों एक ही दल के हैं, कंजर्वेटिव पार्टी की। इनमें कौन सी नहीं है? वर्तमान में देखिए लिज ट्रस है, थेरेसा मे दो तीन साल, तीन चार साल पहले थी, मार्गरेट थैचर ये तो वहां की लो महिला है 1990 के दशक में, जेन ऑस्टिन वहां कोई ऐसी नेता नहीं रही। तो ये नहीं है, ये तीनों प्रधानमंत्री है, तीनों कंजर्वेटिव पार्टी के। देखिए लेबर पार्टी से कोई भी महिला प्रधानमंत्री नहीं बनी है आज तक ब्रिटेन के अंदर। तो ये एक और टॉपिक पूरा हो गया कार्यपालिका। तो आप ने इस कार्यपालिका के संदर्भ में जो अमेरिकन थी, ब्रिटिश और फ्रेंच कार्यपालिका, इनके मुख्य मुख्य जो तथ्य थे वो देखे।
अब आप थोड़ा सा पानी वानी पी के तैयार हो जाइए, नया टॉपिक करते हैं। और अगला टॉपिक करेंगे न्यायपालिका, जुडिशरी की चर्चा करेंगे। न्यायपालिका हम करेंगे अमेरिका, और हम न्यायपालिका करेंगे ब्रिटिश, और हम न्यायपालिका करेंगे फ्रेंच। इन तीनों की चर्चा करते हैं। न्यायपालिका, अमेरिका की संघीय न्यायपालिका, व्यवस्थापक न्यायालय, विधायी न्यायालय, दो प्रकार के न्यायालय होते हैं वहां। ये वो न्यायालय जिनकी स्थापना कांग्रेस द्वारा की जाती है, जैसे वहां का कस्टम न्यायालय, ये वहां संवैधानिक न्यायालय नहीं है, बल्कि कांग्रेस से जब जब जरूरत पड़ती है ऐसे न्यायालयों की स्थापना करती है। संवैधानिक न्यायालय, इनका त्रिस्तरीय ढांचा है जो संविधान में वर्णित है। जिला न्यायालय, संघीय अपील न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय। जिला न्यायालय वो न्यायालय है जिनके पास प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है, यानी ये संघीय सूची के जो कार्य हैं, जो संघ के कार्य हैं, वो उनसे संबंधित दीवानी और फौजदारी दोनों मुद्दों की सुनवाई करते हैं, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है। संघीय अपील न्यायालय, ये सिर्फ अपील सुनते हैं जिला न्यायालयों से जो मामले जाते हैं जिनका संबंध संघीय मुद्दों से है, और दोनों के ही जजों की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करता है, नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, और इसके लिए सीनेट का चाहिए अनुमोदन। सेम प्रोसेस है जो सर्वोच्च न्यायालय के लिए। और उसके बाद जो अंतिम व्याख्या वाला न्यायालय है वो वहां का सर्वोच्च न्यायालय है, सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट, ये वाशिंगटन में है। इसमें टोटल नौ न्यायाधीश है, एक मुख्य न्यायाधीश और आठ न्यायाधीश। इनकी जो सदस्य संख्या कम और ज्यादा की जाती है वो ये कांग्रेस के पास है, संविधान में नहीं है, बल्कि ये कांग्रेस के द्वारा कम और ज्यादा की जाती है। राष्ट्रपति इनको कम ज्यादा नहीं कर सकता इनकी संख्या, कांग्रेस करती है ये सारे काम, कांग्रेस द्वारा इनकी संख्या का निर्धारण किया जाता है। नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की, लेकिन अनुमोदन सीनेट का चाहिए। पदच्युति, पदच्युति महाभियोग, शुरुआत प्रतिनिधि सभा से होगी, जैसे राष्ट्रपति के, फिर वो साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करेगी, फिर सीनेट जांच करके दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करेगी तो हटा दिया जाएगा। राष्ट्र सेम लगभग लगभग राष्ट्रपति वाली है, लेकिन वो अध्यक्षता थोड़ी अलग हो जाएगी, वो सीजे नहीं करेगा। क्षेत्राधिकार प्रारंभिक, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में वो संघ और राज्य के मध्य जो विवाद होते हैं उनकी सुनवाई करता है। अपीलीय, जो नीचे से मामले आते हैं संघीय अपील न्यायालय से वो आते हैं। फिर तीसरा है न्यायिक पुनरावलोकन, ये बहुत महत्वपूर्ण स्थिति है।
वो संविधान का रक्षक है वहाँ। संविधान के खिलाफ कोई खिलवाड़ करती है वहाँ की संसद या कार्यपालिका, तो उसकी रक्षा करने का काम वहाँ न्यायपालिका का, सर्वोच्च न्यायालय का है। वो संतुलनकारी पहिया है, क्योंकि वहाँ शक्ति पृथक्करण पाया जाता है। तो अगर दोनों अंग लड़ पड़े, कार्यपालिका और विधायिका, तो संतुलन बनाती है न्यायपालिका। अगर दो इकाइयाँ, शक्ति विभाजन भी है, संघ और उसके राज्य लड़ पड़े तो भी संतुलन स्थापित करने का काम है वो वहाँ का सर्वोच्च न्यायालय ही करता है। संविधान की अंतिम व्याख्याकार है ये, वहाँ संविधान का रक्षक है ये, वहाँ अंतिम व्याख्या यही करता है। और 1803 का मार्बरी बनाम मेडिसन केस ये कहता है कि यहाँ न्यायिक पुनरावलोकन होगा। ये है न्यायिक पुनरावलोकन वहाँ संविधान में दर्ज नहीं है, बल्कि इससे आया था, मार्बरी बनाम मेडिसन केस से आया था 1803 में, जब वहाँ न्यायाधीश मार्शल थे। वहाँ सर्वोच्च न्यायालय इतना शक्तिशाली हो गया है कि जस्टिस ह्यूज ने ये कहा, ये कोटेशन पूछी हुई है कई बार, कि अमेरिकन जनता संविधान के अधीन है, लेकिन संविधान वही है जो न्यायाधीश कहते हैं। जस्टिस फ्रैंकफर्टर कहते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय ही संविधान है। देखिए कितनी बड़ी बात कह के गए। और लॉस्की और ब्रोगन कहते हैं कि कांग्रेस का तृतीय सदन है। कांग्रेस ये कहते हैं कि हम कानून बनाते हैं, ये नहीं, बल्कि ये निर्धारित करता है कि कोई कानून जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा। ये न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति के कारण है ये कांग्रेस का तृतीय सदन। ब्रिटिश न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय पहले नहीं था, पहले वहां एक प्रिवी काउंसिल थी जो लॉर्ड सभा के सदस्यों से मिलकर बनती थी। लेकिन संवैधानिक सुधार अधिनियम आया 2005 में, जरूर याद रखना, संवैधानिक सुधार अधिनियम 2005 के द्वारा फिर इसकी स्थापना अक्टूबर 2009 में बनाया वहां का सर्वोच्च न्यायालय। पहले वहाँ जो न्यायपालिका थी वो हिस्सा थी कार्यपालिका और विधायिका का, बाद में व्यवस्थापिका और कार्यपालिका से इसको पृथक व स्वतंत्र न्यायालय बनाया गया है 2005 के बाद। अब इसका व्यवस्थापिका और कार्यपालिका से संबंध नहीं है। पहले लॉर्ड चांसलर जो तीनों पदों पर रहा करता था, ये लॉर्ड सभा का अध्यक्ष भी था, वहाँ की कार्यपालिका में विधि मंत्री भी था और वो वहाँ के न्यायालय का मुखिया भी था, मुख्य न्यायाधीश। देखिए एक ही व्यक्ति लॉर्ड चांसलर तीन पदों पर बैठा है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में। बाद में लॉर्ड चांसलर सिर्फ विधि मंत्री बन गया है और कुछ नहीं बचा है। तो ये वहाँ के लॉर्ड चांसलर और प्रिवी काउंसिल की उत्तराधिकारी है। बारह न्यायाधीश हैं, एक मुख्य न्यायाधीश व एक अन्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश का पदनाम ये आप जरूर याद रखना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। वहाँ के प्रधानमंत्री, ब्रिटिश प्रधानमंत्री का नाम और वहाँ के मुख्य न्यायाधीश का पदनाम जरूर जरूर याद रखें आप। उसको लॉर्ड चीफ जस्टिस कहते हैं और इंग्लैंड एवं वेल्स के न्यायालयों का प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष बोलते हैं। ये है लॉर्ड चीफ जस्टिस।
and president of England and Wales courts, ये है उसका पूरा नाम। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। नियुक्ति, न्यायिक नियुक्ति आयोग बना हुआ है, वो अनुशंसा करता है, वो अनुशंसा करता है वहां लॉर्ड चांसलर को, लॉर्ड चांसलर प्रधानमंत्री के माध्यम से फिर उसको भेजता है वहां के राजा के पास, और राजा के द्वारा उसकी नियुक्ति कर दी जाती है। कार्यकाल सत्तर वर्ष है, उससे पहले इस्तीफा दे सकते हैं। अगर हटाना हो तो उसका भी प्रावधान है, अगर कदाचार किया साबित हो गया तो संसद हटाती है उसको। क्षेत्राधिकार है, अंतिम अपीलीय न्यायालय है ये, और अभिलेख न्यायालय है, यानी इसके निर्णय है ये बाकी न्यायालयों के लिए मान्य होते हैं। यहाँ एक न्यायिक ऑम्बुड्समैन के बनाया गया है, ये आचरण देखता है न्यायालय के न्यायाधीशों के एक आचरण कैसा है। एक यहाँ न्यायिक नियुक्ति आयोग है जो अच्छे अच्छे जो न्यायाधीश के पद के ऊपर बैठने वाले व्यक्ति हैं इनकी सिफारिश करता है न्यायिक नियुक्ति आयोग। अपने यहाँ भी था जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, लेकिन बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने उसको अवैध घोषित कर दिया था। अब हम अंतिम चर्चा करेंगे फ्रांस के प्रशासनिक न्यायालय। विधि का शासन नहीं है यहाँ, क्योंकि यहाँ विधि का शासन वहां होता है जहां जनता और प्रशासक सभी के लिए एक ही न्यायालय हो। यहाँ अलग-अलग न्यायालय हैं, यहाँ प्रशासकीय न्यायालयों की व्यवस्था है। न्यायपालिका वहां प्रशासन का एक अंग है, एक स्वतंत्र अंग के रूप में काम नहीं करती। न्यायिक पुनरावलोकन की कोई व्यवस्था नहीं है यहाँ। यहाँ न्यायाधीशों की नियुक्ति है, ये बड़ी मजेदार तरीके से होती है। इनके लिए पहले एग्जाम होता है और उसके बाद वहां एक उच्च न्यायिक परिषद बनी हुई है, हाई काउंसिल बनी हुई है, उसके द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है, जिसके मुख्य राष्ट्रपति होते हैं। उसके बाद न्यायालयों का संगठन है। सामान्य जनता की सुनवाई के लिए सामान्य न्यायालय है। पहला न्यायालय ये मध्यस्थता न्यायालय होता है, शांति न्यायाधीश, ये समझा बुझा के दीवानी और फौजदारी केसों का सलटारा करवाते हैं। अगर वहां नहीं होता तो फिर प्रारंभिक न्यायालय है, फिर अपील के न्यायालय है और अंत में सर्वोच्च या विराम न्यायालय है। ये तो साधारण जनता के लिए। प्रशासकीय न्यायालय ये महत्वपूर्ण है। प्रशासकीय न्यायालय वो न्यायालय हैं जो उन केसों की सुनवाई करते हैं जो जनता और प्रशासनिक अधिकारियों के मध्य और प्रशासनिक विभागों के मध्य के जो केस है, तो आम जनता और प्रशासनिक विभागों के जो आपसी केस हैं वो प्रशासकीय न्यायालय में सुनवाई की जाती है। एक इसमें रीजनल काउंसिल है। रीजनल काउंसिल वहां का शुरुआती प्रशासनिक न्यायालय है जहां जनता और जो नौकरशाही है उनके आपसी संबंधों से संबंधित जो केस हैं वो आते हैं। फिर इनके खिलाफ जो अपील होती है वो राज्य परिषद में होती है। काउंसिल ऑफ स्टेट क्या है, देखिए स्विट्जरलैंड में काउंसिल ऑफ स्टेट वहां की राज्य सभा को यानी वहां के उच्च सदन को कहा जाता है, जबकि यहाँ काउंसिल ऑफ स्टेट है वो प्रशासकीय न्यायालय है, ये सर्वोच्च प्रशासकीय न्यायालय है। ये ध्यान रखें। अब ये पूछ लिया जाता है कि वहां सर्वोच्च प्रशासकीय न्यायालय का क्या नाम है, तो काउंसिल ऑफ स्टेट है।
फिर उच्च न्यायालय है, वहाँ हाई कोर्ट है। हाई कोर्ट तो तब गठित होती है जब राष्ट्रपति पे महाभियोग की जांच करनी हो। इसकी अध्यक्षता वहां के निम्न सदन नेशनल असेंबली का हेड करता है और इसमें दोनों सदनों के सदस्य होते हैं। तो ये वो वाला उच्च न्यायालय नहीं है, ये सिर्फ महाभियोगों की जांच करता है, पारित करता है। उच्च न्यायिक परिषद, the high council of judiciary, इसका सभापति तो राष्ट्रपति करते हैं और इसका कार्य है उच्च न्यायिक परिषद में थोड़ी देर पहले high council of the judiciary, ये न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है एग्जाम के बाद। तो ये याद रखें उच्च न्यायिक परिषद क्या करती है या काउंसिल ऑफ स्टेट्स क्या है, ये याद रखें आप। फिर एक वहां संवैधानिक परिषद हो रही है, ये बड़ी मजेदार संस्था है फ्रांस में, ये अर्ध न्यायिक संस्था है। सदस्य संख्या इसकी नौ, इसमें से तीन की जो मनोनयन है वो वहां के उच्च सदन का अध्यक्ष करता है, तीन का मनोनयन वहां के निम्न सदन का अध्यक्ष करता है और तीन का मनोनयन और उन्हीं में से एक सभापति है वो बनाता है वहां का राष्ट्रपति। ये काम क्या करती है? ये राष्ट्रपति का निर्वाचन कराती है संवैधानिक परिषद। निर्वाचन का विवाद हो जाए राष्ट्रपति का तो निपटान करती है, जनमत संग्रह करवाती है, आपातकाल के ऊपर सलाह देती है और कानूनों की संवैधानिकता जांचती है। यानी ये न्यायिक पुनरावलोकन टाइप का काम करती है वहां की संवैधानिक परिषद। प्रशासकीय विधि क्या है? प्रशासकीय विधि फ्रांस के संदर्भ में हम चर्चा करें, ये फ्रांस में पाई जाती है। फ्रांस में साधारण नागरिकों के लिए साधारण विधि है और प्रशासकों के लिए प्रशासकीय विधि है, यानी वहां विधि का शासन नहीं है, सभी लोगों के लिए समान विधि नहीं है, सभी नागरिकों के लिए। कानूनों का वह संग्रह जो प्रशासन के संगठन और उनके कर्तव्यों का ज्ञान कराते हैं कि प्रशासन को क्या करना है, उसका संगठन क्या है, उसके कर्तव्य क्या है, तथा प्रशासनिक अधिकारियों और नागरिकों के जो पारस्परिक संबंध और विवाद हैं उनको नियमित करते हैं कि इनके कैसे संबंध है, इनके क्या ड्यूटीज है प्रशासनिक अधिकारियों की, जनता की क्या ड्यूटीज हैं, ये कैसे काम करेंगे, आपसी संबंध कैसे हैं, इसके संबंध में प्रशासकीय विधि। ये लिपिबद्ध भी है और परंपराओं दोनों पर आधारित है। यह निर्णयों से भी उपजी है, प्रशासनिक न्यायालय जो निर्णय देते हैं उनसे भी विधियां उपजती है। ये सबसे पहले नेपोलियन बोनापार्ट जब राजा बना था तो उस समय सबसे पहले आई थी, तो इसे नेपोलियन विधि भी कहा जाता है। प्रशासकीय विधियां विधि के शासन का उल्लंघन करती है और इसे फ्रांस की विशिष्टता है कि वहां प्रशासकीय विधि भी पाई जाती है। तो आम विधि अलग है वहां और प्रशासकीय विधि अलग है। तो अगर फ्रांस के आम नागरिक और प्रशासकीय अधिकारी के मध्य विवाद हो जाए तो उसकी सुनवाई है वो, वो उसका जो मुद्दा का निपटान है वो प्रशासकीय विधि के द्वारा किया जाएगा। तो ये विशेष संरक्षण करती है, कई बार यह आरोप लगाया जाता है प्रशासकीय अधिकारियों की। तो ये हमने जुडिशरी की चर्चा जब हमने की तो ये फ्रांस के प्रशासनिक न्यायालय और प्रशासनिक विधियों की चर्चा की। अमेरिका में संघीय न्यायपालिका को महत्वपूर्ण स्थिति प्राप्त है, क्योंकि अध्यक्ष शासन व्यवस्था से मतलब नहीं है। हाँ ये है कि वह संघात्मक शासन प्रणाली है, शक्तियों का विभाजन है वहां और संविधान की संरक्षक है वो, इसलिए। तो ये है दो, तीन और चार। किस देश में विधि का शासन नहीं? अभी चर्चा कर रहे थे। देखिए, भारत, ब्रिटेन, अमेरिका में है, लेकिन फ्रांस में विधि का शासन नहीं है, क्योंकि प्रशासकीय विधि अलग पाई जाती है प्रशासकों के लिए। विधि के शासन में सभी लोगों के लिए समान विधियां होती है, आम जनता और प्रशासक में भेद नहीं करती। अमेरिका न्यायालय के न्यायाधीशों को महाभियोग हटाया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन व्यवस्थापक न्यायालयों के न्यायाधीशों को प्रशासन द्वारा बिना महाभियोग के भी पदच्युत किया जाता है, बिल्कुल सही है। इनका कार्यकाल भी निश्चित नहीं होता, ये कांग्रेस के द्वारा बनाए गए हैं, इनको, इनके न्यायाधीश जो न्यायाधीशों को कभी भी हटाया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। संवैधानिक न्यायालय के न्यायाधीश सदाचार पर्यंत कार्य करते हैं, परंतु कांग्रेस द्वारा स्थापित न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल निश्चित होता है, बिल्कुल सही है। ये ऊपर वालों की ही नीचे वाले व्याख्या कर रहे हैं कि ये कैसे कितने समय तक रहते हैं, इनका कार्यकाल कैसा है, कैसे हटाए जाते हैं। तो आर ए की सही व्याख्या है। फ्रांस का सर्वोच्च प्रशासकीय न्यायालय कौन सा है? आप देखिए, आप समझने की कोशिश कीजिए, बताए, आप बताइए कौन सा है। The council of states, राज्य परिषद। इस देश के लोग न्यायपालिका को व्यवस्थापिका कार्यपालिका के भिन्न शासन की पूर्णाक शाखा नहीं मानते, वरन डाकघरों की मानते, केवल प्रशासकीय अंग ही मानते हैं। यहाँ की न्यायपालिका यहाँ की पूर्ण स्वायत्त और स्वतंत्र नहीं है, बल्कि उसको प्रशासन का ही एक भाग माना जाता है। ये माना जाता है फ्रांस के अंदर। यह कथन किसने कहा कि है तो सही संविधान, लेकिन संविधान वही है जो न्यायाधीश कहते हैं। ये कहा है जस्टिस ह्यूज ने। कौन सी व्यवस्था ब्रिटेन में नहीं पाई जाती? देखिए, ब्रिटेन में विधि का शासन है, कॉमन लॉ भी है जो परंपराओं पर आधारित है, जूरी प्रथा भी है, या कुछ ऐसे सदस्य बैठते हैं न्यायपालिका में जो जज की किसी भी निर्णय पे पहुंचने में मदद करते हैं, वो जूरी प्रथा है, ये सामूहिक निर्णय की प्रणाली है। ये न्यायिक पुनरावलोकन नहीं है, जैसा कि भारत और अमेरिका में है, वैसा नहीं। तो आज हम इतना ही करेंगे। नए टॉपिक्स में से जो टॉपिक बच गए हैं उनकी चर्चा कल करेंगे, आज इतना ही कर पाएंगे, माफी दें आप क्योंकि टाइम हो गया है।
कल अपन मतदान व्यवहार करेंगे और कल ही हम चर्चा करेंगे सिविल सोसाइटी की और जो राजनीतिक दल और दबाव समूह है विभिन्न देशों के अंदर, उनकी कल हम चर्चा करेंगे। तो मैं सोच के तो ये आया था कि आज सारे टॉपिक्स करवा दूँगा, लेकिन थोड़ा सा मैं ही आने में क्लास लेने में लेट हो गया, इस वजह से इतना ही करवा पाऊँगा। कल माफी चाहूँ, कल आपको घंटा आधा घंटा और थोड़ा सा लगाना होगा। कल मैं आपको नए टॉपिक्स कंप्लीट करवा दूँगा, फिर इतना ही करवाऊंगा, इतनी क्लास है। Thank you, thank you very much. अगर आपको ये पता करना हो कि क्लास कितने बजे है तो आप जो टेलीग्राम चैनल है political science with doctor Beniwal या फिर कलाम अकेडमी का, वो दोनों टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें आप। Thank you, thank you very much. शुभ रात्रि, गुड नाइट। कल फिर चर्चा करेंगे कुछ और बिंदुओं के ऊपर। बहुत बहुत धन्यवाद।